Hello doston, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल fizixium पर, और मैं RAJ ARYAN आपके लिए लेकर के आया हूँ चैप्टर नंबर थ्री का mind-map, यानी कि current electricity का कंप्लीट mind-map। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं आपको अभी जो ये सीरीज़ चल रहा है ये आपको पसंद आया होगा। और सॉरी कि मैं कल वीडियो नहीं ला पाया, एक दिन है ना हमारे स्किप कर गया, कुछ काम थे बहुत ज़्यादा, ठीक है, बहुत सारे बिजी शेड्यूल में से ये करना पड़ रहा है। तो उम्मीद करते हैं आप लोग पढ़ेंगे और पढ़े होंगे, अपना रिवाइज किए होंगे। चलो स्टार्ट करते हैं current electricity का ये कंप्लीट टॉपिक। अपने दोस्तों से शेयर कर दो, है ना, खुद भी पढ़ो और अपने दोस्तों को भी पढ़ाओ, और पसंद आ रहा है तो लाइक तो करना ही चाहिए, है ना। चलो स्टार्ट करते हैं। इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है? तो हम लोग जानते हैं इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है, rate of flow of charge. Charge दो तीन बात है यहाँ पर समझने के लिए, जो स्क्रीन पर दिख रहा होगा तो थोड़ा सा हम इसको दिखा देते हैं। देखो ये क्या हो रहा है, ठीक है। तो ये सपोज करो कि इलेक्ट्रॉन्स हैं, है ना, ये क्या है, कंडक्टर के अंदर में इलेक्ट्रॉन्स हैं, है ना, समझ रहा होता। ये देखो ये इलेक्ट्रॉन्स हैं। जब हमने इलेक्ट्रिक फील्ड लगाया है बाहर से, बाहर से हमने इलेक्ट्रिक फील्ड लगाया तो ये इस तरह से करके एक डायरेक्शन में मूव करने लगते हैं। और देखो किस तरह का मोशन हो रहा है, ये जो मोशन हो रहा है इलेक्ट्रॉन्स का, ये अजीब तरीके का मोशन है, जो रैंडम मोशन कहते हैं, है ना। यहाँ पर अगर हम देखें तो ये अजीब तरीके का जिग जैग मोशन दे रहा है, है ना। तो ये जो रैंडम मोशन कर रहा है इलेक्ट्रॉन, क्या कर रहा है, रैंडम मोशन कर रहा है। लेकिन अगर हम एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दिए, यहाँ पर से बाहर से कोई एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दिया, ठीक है, ई एक्सटर्नल लगा दिया, यानी कि हमने यहाँ से सपोज करो कि हमने एक सेल कनेक्ट कर दिया इस हिस्से में, यहाँ से इधर की तरफ हमने एक एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड लगाने के लिए हमने एक तरह से सेल कनेक्ट कर दिया। जैसे ही हम स्विच को ऑन करते हैं तैसे ही ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये सब के सब एक डायरेक्शन, देखो किधर की तरफ, सबके सब पॉजिटिव डायरेक्शन, ये सब के सब इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये सब के सब इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये सब के सब क्या है, निगेटिव चार्ज हैं। बात समझ में आ रही है? तो निगेटिव चार्ज सब के सब एक डायरेक्शन में मूव करने स्टार्ट कर दिए। और ऐसे अगर जनरली देखा जाए तो नेट वेलोसिटी मतलब एक ही जगह पर ये जिगजैग मोशन करते रहता है, इसको हम रैंडम मोशन करते हैं कहते हैं। समझ में आया बात? बैठा दिमाग में? ये सब के सब इलेक्ट्रॉन्स एक डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट कर दिए। देखो मेरा पेन उधर ही रुक गया, बात समझ में आ रहा है? ये सब के सब जो रेड बॉल्स हैं ये सब के सब अजीब अजीब तरीके कर रहा है ना, इस तरह से। तो इधर की तरफ जा रहा है, इसको मतलब ड्रिफ्ट करना है ना। इलेक्ट्रॉन का हमारा क्या कर रहा है, इधर की तरफ जो जा रहा है वो ड्रिफ्ट कर रहा है। बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? ये जो इधर की तरफ जा रहा है तो इलेक्ट्रॉन ड्रिफ्ट कर रहा है, लेकिन इलेक्ट्रॉन अपने पार्टिकुलरली देखो एक इलेक्ट्रॉन दूसरे इलेक्ट्रॉन से धक्के खाते हुए जा रहा है ना, ये गया देखो दूसरा धक्का खाया, पड़ा पड़ पड़ा पड़ा मार हुआ ना, ये चीज़ हो रहा है यहाँ पर। समझ में आया? तो अगर हम बात समझ में आ जानी चाहिए पूरी कहानी, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक करंट क्या है हमारा, rate of Flow of charge, rate of flow of charge, ठीक है, कहां से? फ्रॉम हायर पोटेंशियल से, higher potential to lower potential is called current, is called electric current, electric current. बात समझ में आया? इलेक्ट्रिक करंट को हम लोग आई से नोट करते हैं, तो ये हो गया आई। पूरे अच्छे समझ में आया, क्लियर है? ये देखो ये निगेटिव चार्ज हमारे एक डायरेक्शन मूव कर, हम पूरा का पूरा बात समझाएंगे आगे भी, ठीक है, ये चीज आगे भी आएगा, बात समझ में आ जाना चाहिए क्या है, ठीक है। तो फटाफट कुछ कुछ बुलेट पॉइंट्स हम तैयार कर लेते हैं। जो करंट है हमारा वो क्या है, फ्लो ऑफ चार्ज का फ्लो कर रहा है किसी टाइम टी में, या फिर हम इसी को लिख सकते हैं कि D Q upon D T, किस रफ्तार से चार्ज भाग रहा है। डी क्यू बाई डी का मतलब क्या हो गया, किस रफ्तार से, सॉरी, किस रफ्तार से चार्ज भाग रहा है। बात समझ में आया? ये रफ्तार है बेसिकली चार्ज, जैसे हम बोलते हैं एक आदमी भाग रहा है तो वेलोसिटी बोलते हैं ना, उसकी पोजीशन चेंज करो। करंट क्या है, चार्ज के भागने का रफ्तार, ठीक है। दो तीन पॉइंट यहां से हम कलेक्ट कर सकते हैं। ये क्यूटी ग्राफ का स्लोप है, ये क्या है, ये बोलो तो स्लोप ऑफ क्यूटी ग्राफ। बात समझ आया? सपोज करते हैं हमने एक ग्राफ खींचा क्यू और टी का, अरे बात समझ, और जो हमको ग्राफ मिला वो कुछ इस तरह का मिला, सपोज करो, है ना, कुछ इस तरह का। तो हम क्या करेंगे, करंट कैसे निकालेंगे, तो किसी भी इंस्टेंट बोला कि यहाँ पर करंट बताओ, तो यहाँ पर हम एक टेंजेंट ड्रॉप कर देंगे, क्या कर देंगे, यहाँ पर एक टेंजेंट इस तरह से ड्रॉप कर देंगे। बात समझ में आया कि नहीं आया? यहाँ पर हमने देखो एक टेंजेंट ड्रॉप कर दिया इस तरह से, तो टेंजेंट ड्रॉप किया तो यहाँ पर हमको कुछ एंगल थीटा बनता हुआ दिखेगा। बात समझ में आ रहा है? तो हमने उस थीटा का एंगल बना लिया। यहाँ पर जो थीटा हमने बनाया है उस थीटा का हमने टेन थीटा खींचा, यहाँ पर हमने टेन थीटा खींचा, तो टेन थीटा क्या आ जाएगा यहाँ पर से, वो हो जाएगा हमारा D Q by D T. ये हो गया हमारा स्लोप, जिसको हम कह देंगे करंट। बात समझ में आ गया कि नहीं आया? आ गया ना इतना? अच्छा, इसका यूनिट क्या होगा? इसका यूनिट होगा कुलम्ब पर सेकेंड। क्या हो जाएगा? कुलम्ब पर सेकेंड, और इसी को कह देंगे एम्पियर, इसको एम्पियर यूज करेंगे, है ना। तो हमने एम्पियर क्या कहा, एक कुलम्ब पर सेकेंड को ही हम कहते हैं एम्पियर। यानी कि अगर हम बोले एक सेकेंड में एक कुलम्ब चार्ज फ्लो कर गया तो हम कहेंगे कि एक एम्पियर करंट उस वायर में से पास कर रहा है। समझ आ रहा बात? इसका मतलब क्या हो गया, when one coulomb of charge pass through a conductor, ठीक है, इन ईच सेकेंड, हर सेकेंड में ये चीज हो रहा है, then we can say that current is 1 ampere. अच्छा एक बात बताओ कि एक कूलम मतलब 6.25 इंटू टेन रेस एटीन इलेक्ट्रॉन, हम ये पहले बता चुके हैं। इसका मतलब क्या हो गया कि इफ ना, ना, ऐसे इफ नहीं लिख करके हम ऐसे लिख देते हैं, that means 1 ampere of current means 6.25 into ten raised to power 18 electron flowing per second from lower potential, यहां पर लोअर पोटेंशियल की बात होगी, टू हायर पोटेंशियल। अब ये क्या है लोअर पोटेंशियल, यहां पर लिखा थे कि हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल, बात समझना यहां जो चीज चल रहा था। देखो इलेक्ट्रॉन्स, ये जो ये पॉजिटिव चार्ज है, ये पॉजिटिव प्लेट है बैटरी का, ये निगेटिव प्लेट है, तो ये प्लस इधर की तरफ बना देगा, यानी कि ये Hindustan petroleum sorry high potential हो जाएगा, और ये हो जाएगा हमारा liquefied petroleum sorry low potential, है ना। तो यहाँ पर बैटरी क्या करेगा, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट कर देता है ना। बैटरी का वोल्टेज अगर भी है तो एक पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट करेगा, तो इस पोटेंशियल डिफरेंस के कारण जो पॉजिटिव चार्ज है इस साइड में, उसे कारण से सारे सारे इलेक्ट्रॉन इधर की तरफ खिंचाएंगे, है ना। इस पर एक फोर्स लगेगा जिसका वैल्यू क्या होगा, इसका चार्ज अगर मान लो कि इलेक्ट्रॉन का ई है और ये हमने एक इलेक्ट्रिक फील्ड लगाया ई, ये हो गया हमारा फोर्स, है ना। तो इस फोर्स के चक्कर में क्या होगा, एम ए हो जाएगा। तो एक्सेलरेशन क्या कहोगे सर, ई बाई एम हो जाएगा यहाँ पर एक्सेलरेशन। समझ गए बात को। इस एक्सेलरेशन सारे सारे चार्ज इधर की तरफ खिंचाएंगे, ड्रिफ्ट होना है सबका। तो इलेक्ट्रॉन्स किधर से किधर गया, लो पोटेंशियल से हाई पोटेंशियल की तरफ। समझ में आया बात। तो हम जब इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी नहीं हुई थी तभी करंट का डिस्कवरी हो चुका था, इसीलिए हम कहते हैं करंट बेसिकली चार्ज का फ्लो है। तो चार्ज मतलब पॉजिटिव चार्ज का फ्लो है, तो हम बोलते हैं कि इलेक्ट्रॉन नहीं, बेसिकली चार्ज फ्लो कर रहा है इधर से इधर की तरफ। तो हमारा ये एक एजम्पशन था पहले, अब हम करेक्ट कर लिए हैं इस बात को। समझ में आया। तो चार्ज मतलब पॉजिटिव चार्ज होता है, तो पॉजिटिव चार्ज बेसिकली भाग रहा है इधर की तरफ। समझ में आ गया बात, यहां तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है ना। अब एक दो चीज और है, यहाँ पर हम एवरेज करंट लिख दिए, हम इस पर थोड़ा सा आते हैं, थोड़ा सा दो तीन पॉइंट पहले लिख लेते हैं। और ये करंट बेसिकली क्या है, क्यू बाई टी, क्यू को क्या लिख सकते हैं, N E by T, Q बराबर एन ई होता है ना, तो ये हो गया, ठीक है। वो यानी कि number of charge, number of electron flowing per second, ये आ गया हमारे पास नेट करंट। अच्छा एक बात बताओ, हम इसी को लिख सकते हैं क्या, नेट फ्लो ऑफ चार्ज, बाय टोटल टाइम, जो ये हमारा आई करंट हो जाएगा, है ना। तो हम अगर आई एवरेज लिखना चाहते हैं, आई एवरेज, है ना, इसको यहाँ पर नहीं लिख करके हम इंस्टेंट भी पे बात कर लेते हैं, ठीक है। दो चीज़ है, इस करंट को हम लिख दो, अगर यहाँ पर से हम थोड़ा सा दो बात कर लेते हैं तुम लोग से कि जो करंट है हम इसको कहते हैं इंस्टेंटेनियस करंट। क्या बोलते हैं इसको? इंस्टेंटेनियस करंट, किसी भी इंस्टेंट पर कितना करंट है। और यहाँ पर बात हो रही है एवरेज करंट का, तो आई एवरेज क्या हो जाएगा? तो हम कहेंगे टोटल कितना फ्लो किया है, अब बाय टोटल कितना टाइम लगा है, तो टोटल फ्लो ऑफ चार्ज क्या हो जाएगा? तो सर आ, ये हो जाएगा हमारे पास इंटीग्रल ऑफ डी क्यू, क्योंकि डी क्यू को जोड़ोगे तो टोटल चार्ज आएगा। अब बाय टोटल टाइम क्या हो जाएगा? डी टी को जोड़ दीजिए सर, समझ में आ बात? डी क्यू को जोड़ लेंगे, इंटीग्रेशन में टोटल चार्ज जोड़ देंगे यहाँ से। इतना बैठा दिमाग में? अगर इतना बात समझ में आ गया है तो हम यहाँ से क्या लिख सकते हैं, क्योंकि हमको पता है कि आई का वैल्यू होता है D Q by D T, तो डी क्यू का वैल्यू क्या हो जाएगा? आई डी टी हो जाएगा ना। तो यहाँ पर से आई डी टी का यूज कर लेंगे by integral of D T, ये हो जाएगा आई एवरेज। तो हम आई एवरेज को बेसिकली हम इस सिंबल से भी यूज करते हैं, इज इक्वल टू हो जाएगा integral of I D T by integral of D T. अच्छा, आई डी टी का इंटीग्रेशन मतलब क्या हो जाएगा? Area, area under curve I T graph अब बाय टोटल टाइम। बात समझ में आया? जैसे कि अगर हम बोलें कि मेरे पास एक ग्राफ दिया हुआ है इसे आई और टी का, ठीक है, और इसने एक ग्राफ ऐसे करके बना दिया हुआ है, फोर सेकेंड में टेन एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है, तो कह रहा है कि इसका बताओ आई एवरेज कितना है। तो आई एवरेज कितना हो जाएगा इसका, ये एग्जाम्पल है, तो इसका आई एवरेज क्या होगा बताओ? ये सर इसका एरिया बता दीजिए, इसका एरिया कितना होगा, इसका जो एरिया होगा वो कितना होगा, half of base into height है, ट्रायंगल है ना, तो हाफ ऑफ बेस कितना दिख रहा है फोर और हाइट दिख रहा है टेन, और समय कितना लगा है सर, जीरो से चार सेकंड के बीच में लगा है, तो चार सेकंड का लगा है, तो फोर से फोर कट गया तो फाइव एम्पियर आ गया क्या आंसर। बात समझ में आया? तो इस तरह से हम लोग एवरेज करंट निकाल सकते हैं। बाकी और भी बहुत सारी चीज़ें हो सकती है, हम उस पर डिस्कस कर सकते हैं यहाँ पर, है ना। सवाल ववाल आएगा तो हम उस पर देख लेंगे, सवाल तो बना नहीं रहे हम लोग, सीधे सीधे mind-map कर रहे हैं ताकि हमें फॉर्मूला थोड़ा सा चारों तरफ से आ जाए कि हाँ ये सब चीज़ है हमारे पास। अब बात बढ़ते हैं इलेक्ट्रिक करंट के ऊपर। सपोज कर लो कि ये जो एरिया है इसका ए है, है ना, एरिया दिख रहा है, ए नहीं दिख रहा तो हम बनाते हैं फिर से, ये देखो ए एरिया है, ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक का जो लेंथ है एज्यूम कर लो कि एल है, हमने मान लिया ये एल लेंथ है, और इसमें है हमारा इलेक्ट्रॉन का फ्लो हो रहा है इधर की तरफ, है ना, क्योंकि हमने यहाँ से है ना। हमने यहाँ पर प्लस बना दिया, यहाँ पर हमने माइनस बना दिया, तो प्लस से माइनस की तरफ हमने एक इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दिया वेक्टर। तो इस पर क्या होगा, एक फोर्स लगेगा, है ना। अभी हम सीखे फोर्स कितना हो जाएगा, ई ई हो जाएगा, है ना। अब फोर्स किसके बराबर होता है, एम ए के बराबर होता है, है ना। तो चूंकि फोर्स किसके बराबर होता है, एम ए के बराबर होता है, तो एक्सेलरेशन कितना हो गया, हो गया ई बाय एम। बात समझ में आया? हम यहाँ पर से एक और बात कर लेते हैं, लेट कर लेते हैं, N is the number of electron present in conductor per unit volume, per unit volume. छोटे छोटे वॉल्यूम में कितना चार्ज या कितना इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, हम उसकी बात कर रहे हैं यहां पर। समझ में आ गया बात? एन हो गया ये। बताओ वॉल्यूम कितना हो जाएगा यहां पर, वॉल्यूम कितना है यहां पर, ए इंटू एल हो जाएगा, है ना। वॉल्यूम, अरे बेस एरिया इंटू लेंथ, तो हमें इसका वॉल्यूम मिल जाएगा। इस वॉल्यूम में कितना इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है हम वो निकाल सकते हैं। तब बता दो टोटल है ना, तो एन क्या हो गया बेसिकली, एन क्या हो गया, total number of electron present in volume, है ना। तो एन बराबर क्या हो जाएगा, small N into A into L. समझ में आया बात कि नहीं आया? एन ए एल हो गया। अगर हम तुमसे पूछें कि अब बताओ करंट कितना होगा, तो करंट क्या होता है, Q net by time. Q net क्या हो जाएगा, क्यू नेट क्या होगा, एन ई पढ़ते टोटल फ्लो, टोटल जो चार्जेस प्रेजेंट है N E by T. N कितना है, total number of electron N A L है, अब बाय टी हो गया। और लेंथ बाय टाइम, जो इधर की तरफ चल रहा था चार्ज, जिस वेलोसिटी से चल रहा है उसको हम ड्रिफ्ट वेलोसिटी करते हैं, कहते हैं, ठीक है। तो लेट कर लिए हैं, वीडी को बोलते हैं ड्रिफ्ट वेलोसिटी, ड्रिफ्ट वेलोसिटी बोलते हैं यहां से। तो क्या हो गया यहां से, ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या होगा, लेंथ बाय टाइम टी, तो लेंथ बाय टाइम टी दिख रहा है यहां से, तो वो वीडी हो जाएगा। तो यहां से हो गया, अच्छा इसको वीडी रहने देते, तो आई का वैल्यू क्या हो जाएगा, देखो तो एन ई छुट जाता है जी, N A L into E, N E sorry E A V D, ये हो गया नेट करंट। समझ में आया बात? हम थोड़ा सा फिर से लिख देते हैं अच्छे से, N E A V D, तुम लोग कंफ्यूज ना कर जाना, ठीक है। एन ई ए वी डी, ये वी डी इंटू डी नहीं है, V D is the drift velocity. हम लिखने का इस, बस एक नहीं होता वो सफिक्स टाइप का है, अरे नहीं समझ रहे हो तुम लोग, गड़बड़ा दोगे बाद में, कहोगे कि छी आप ही तो लिखे थे सर, यहाँ वी डी है ऐसे, देखो ऐसे दिख रहा है, आ गया समझ में? तो ये हो गया करंट। तो ये करंट का बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, देखो हम जितना सारा ऐसे बॉक्स बनाएंगे सब फॉर्मूले को याद कर लेना है। तो अभी से हम बहुत सारा बॉक्स बनाने वाले हैं, एकदम याद कर लेना, चाहे धरती में भूकंप काहे नहीं आ जाए, तो करंट का फॉर्मूला याद होना चाहिए कि N E A V D, पहला फॉर्मूला तुम्हारे सामने आ चुका है, ठीक है। अब एक करंट इंटेंसिटी, करंट इंटेंसिटी के ऊपर बात करते हैं।
तो ये एक पहली बात तो ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, तुम लोग को दिमाग में रखना है। और करंट क्या है, करंट क्या है, छोटा सा बात रखना, करंट एक टेंसर क्वांटिटी है, करंट एक टेंसर क्वांटिटी है, ये तो पता होगा। और अगर टेंसर क्वांटिटी नहीं दिया हो तब स्केलर बता देना है, अदरवाइज ये टेंसर क्वांटिटी हमारे सिलेबस में नहीं है टेंसर, इसलिए हम लोग इसको स्केलर ही मान करके यूज कर लेते हैं। बैठा दिमाग में। अब अगला है करंट डेंसिटी। तो यहाँ पर एक छोटा सा बात रखना याद, ये करंट डेंसिटी बेसिकली जे वेक्टर्स को दिखाते हैं। ये क्या है, जे वेक्टर बोलते हैं इसको। जे इंटू एरिया वेक्टर जो होता है वो करंट होता है बेसिकली, ठीक है। The dot product of current density and area vector is called current, ठीक है, ये करंट है। तो बेसिकली अगर हम कह दें कि मेरे पास कोई एक, आ, रुक जाओ, एरिया हम थोड़ा अच्छा से बना लेते हैं ताकि समझ में आए। सपोज कर लेते हैं ये हमने एरिया बना लिया ऐसे, तो इसका, इससे होकर करंट हमारा ऐसे ऐसे फ्लो कर रहा है, है ना, करंट हमारा ऐसे फ्लो कर रहा है। तो किसी भी इंस्टेंट पर हम देख रहे हैं कि यहाँ पर करंट डेंसिटी जे वेक्टर है ऐसे, और इसका एरिया वेक्टर कुछ इधर की तरफ है। एरिया वेक्टर क्या होता है, सरफेस के परपेंडिकुलर थीटा हो जाएगा। तो बेसिकली करंट क्या हो गया, जे ए कॉस थीटा होगा। और यहाँ से अगर हम पूछें कि जे बराबर क्या दिख रहा है, तो आई बाय ए कॉस थीटा, समझ रहे हो को, या फिर आई बाय इसी को बोलते हैं ए परपेंडिकुलर, ठीक है, ए परपेंडिकुलर, ए परपेंडिकुलर मतलब अगर हम एक एरिया ऐसे कैलकुलेट कर ले तो ये हो गया हमारा परपेंडिकुलर एरिया, ठीक है, ए परपेंडिकुलर। समझ गए बात को, ये देखो दिखा देते हैं, ये हो गया ए परपेंडिकुलर, ये एरिया, यानी कि हम कहें कि इस छोटे से एरिया से, ये फिर देखो तुम्हारे सामने ये एरिया से होकर के ऐसे करके करंट जो गया, आज जस्ट लाइक अ फ्लक्स, याद है, या फिर इस एरिया से होकर कितना चार्ज एकदम सीधा परपेंडिकुलर निकल गया। तो करंट का फ्लो का जो है ना, जिस जो करंट फ्लो कर रहा है इस छोटे से एरिया से, ठीक है, उसी को बोलते हैं करंट डेंसिटी, ठीक है। तो करंट डेंसिटी क्या हो गया, देखो क्या हो गया current density, current flow per unit area है ना, बेसिकली क्या हो गया, current flow per unit area, याद रहेगा, तो ये हो गया। This is very again very very important formula, जिसको हम ऐसे करके बना रहे हैं उसको याद करना है, ठीक है। ये एक फॉर्मूला हो गया, आई बाय ए इसको लोग यूज करते हैं, हम भी यूज करेंगे यहाँ से, और J into A basically current होता है। अब हमारे पास ड्रिफ्ट वेलोसिटी, क्योंकि हमको एक बात बताओ, ये मुंह नहीं बनाए हैं, ठीक है। अच्छा, ड्रिफ्ट वेलोसिटी के बारे में बात करते हैं, वीडी, ठीक है, क्योंकि हमको पता है कि वीडी जो है, ये देखो तो किच-, कितना है वीडी का value, I by N E A है क्या, आई बाय एन ई ए है, पीछे से निकालें फ्रॉम पीछे, है ना। तो आज हम कॉमेडी करने के मूड में नहीं जी। आई बाय एरिया क्या होता है, जे होता है, तो जे बाय एन ई हो गया, है ना। तो जेनी क्या हो गया, drift velocity formula J by N E, jenny हो गया। क्या हो गया, जेनी, छेनी नहीं जेनी, है ना, नाम होता है ना किसी का, तो वो हो गया जेनी। तो J by N E, this is very very important formula, याद रखना है। यहाँ से ये जो फॉर्मूले हम बना रहे हैं, देखो कितने सारे हम लगा रहे हैं इस पे, है ना, अच्छे से, ठीक है। हम सब लिख भी देंगे बाद में, याद रखना चाहिए वैसे। क्लियर है बात। अब अगला फॉर्मूला है हमारे पास मोबिलिटी। तो मोबिलिटी को हम लोग म्यू से डिनोट करते हैं। ये होता है drift velocity per unit electric field, electric field vector, है ना, ऐसा। तो म्यू का वैल्यू हो गया वी डी बाय ई, है ना, इसको ये बोलते हैं drift velocity per unit electric field, इसको बोलते हैं मोबिलिटी। बैठा दिमाग में आ गया। अच्छा, मोबिलिटी वी डी के जगह पे क्या लिख सकते हैं, जे बाय एन ई, है ना। तो यहाँ से म्यू का वैल्यू क्या हो गया, J by N E into E, ठीक है, ऐसे ठीक है, जे बाय एन ई था ना ड्रिफ्ट वेलोसिटी, उसकी जगह पे ये यूज कर लिए। तो मोबिलिटी का ये फॉर्मूला, आगे एक और फॉर्मूला यूज करेंगे, ठीक है, तो वहां से ये चीज आ जाएगा। क्लियर है बात, बैठे दिमाग में। एक और फॉर्मूला होता है, देखना ध्यान से। अगर हम कहें ये, अब आगे हम इसको एक्सटेंड कर रहे हैं, सपोज कर लो एक एरिया ए है, इसका लेंथ अगर हम एल कर दें, ठीक है, इलेक्ट्रॉन को देख ही रहे हैं ऐसे करके, तो इसका एक्सेलरेशन कितना है, जो कि हम पीछे पढ़ा चुके हैं, ई बाई एम है। तो हम पहला बात करते हैं कि यू नेट जो होता है, शुरुआत का रफ्तार, वो जीरो होता है। इलेक्ट्रॉन क्योंकि रैंडम मोशन कर रहा है तो नेट कहीं जा नहीं रहा है, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन जहां है वहीं पर ऐसे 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 कर रहा है। तो देखो सपोज करो एक इलेक्ट्रॉन ऐसे गया, ऐसे गया, ये देखो मेरा हाथ कहीं जा नहीं रहा है, सारे के सारे हाथ, हाथ अल्टीमेटली यहीं पर यहीं रुके हुए हैं। लेकिन अगर बल्क में देखोगे तब, लेकिन ऐसे देखोगे तो इधर तो गया सर, इधर भी गया, इधर भी गया, इधर भी गया, ऐसे नहीं देखना है। देखो ऑन एवरेज कहीं नहीं जा रहा है ना, ऑन एवरेज देखो कहीं नहीं हाथ जा रहा है। और एक तरीका से ऐसा हो सकता है कि इलेक्ट्रॉन हमारा है ना ऐसे ऐसे जो ऐसे ऐसे करते हुए इधर जा गया, जैसे वो शुरुआत में दिखा रहे थे। तो ये सीन है, इसमें देखो है ना, इस सीन में देखो ये सारे के सारे इधर जा रहे हैं ना, इधर जा रहे हैं। लेकिन अगर कहेंगे एक ही जगह पर ऐसे ऐसे वाइब्रेट कर रहा है तो नेट वेलोसिटी कुछ नहीं मिलेगा, हम ये कहना चाह रहे हैं, है ना। अगर इसके सारे सारे एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ऐसे ऐसे कर रहे हैं रैंडम मोशन, है ना, because they perform random motion, ठीक है, ये कर रहे हैं, ठीक है। एक और बात, सपोज करो कि एक इलेक्ट्रॉन है, दूसरे इलेक्ट्रॉन के पास जाता है, इसको हीट करता है किसी रफ्तार से, ठीक है, और इस पर एक्सेलरेशन लग रहा है इधर की तरफ, है ना, एक्सेलरेशन कितना है, ई बाय एम है, ठीक है बात। तो किसी रफ्तार you one से गया है ना, और इसको किसी we one रफ्तार से मारा है, समय लगा है, इसको हम कहते हैं टी वन टाइम लगा है। तो यहाँ पर एक वर्ड आता है रिलैक्सेशन टाइम, इसको बोलते हैं average relaxation time, average relaxation time. तो एवरेज रिलैक्सेशन टाइम को हम लोग टाउ से डिनोट करते हैं। ये बेसिकली क्या होता है, average time of collision, average time of collision, ठीक है। मान लो पहला इलेक्ट्रॉन जाकर के टी वन रफ्तार में मारा, दूसरा इलेक्ट्रॉन भी जाकर टी टू रफ्तार में मारा होगा, ठीक है। ऐसे करके हमारे पास एन इलेक्ट्रॉन है, सब के सब किसी रफ्तार से हिट कर रहे हैं, तो जो टाउ जो एवरेज मिलता है ये बेसिकली क्या आ जाएगा, टी वन प्लस में टी टू प्लस में T three plus dot dot T N by N हो जाएगा। बैठा दिमाग में, इसको बोलते हैं tau average, average relaxation time. ये क्या है, average time of collision between electrons, है ना, अच्छे से लो, बिटवीन इलेक्ट्रॉन्स, बिटवीन इलेक्ट्रॉन्स। बात समझ आया कुछ इस तरह से। अगला है हमारे पास, इसी में हम बात कर ही रहे हैं यहाँ पर इसके अंदर में, ठीक है। तो आ, हम अगर कह दें कि वी वन, वी नेट क्या होगा ना, या वी एवरेज क्या होगा, तो वी एवरेज को ही कहते हैं ड्रिफ्ट वेलोसिटी, ड्रिफ्ट वेलोसिटी, ठीक है। ये हुआ एवरेज फाइनल वेलोसिटी, क्या होगा ये average final velocity of electron, है ना, electron in presence of external electric field, ऐसा कुछ हो गया। तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी को वीडी कहते हैं। ये क्या हो जाएगा, वी वन प्लस में वी टू प्लस में dot dot V N by N हो जाएगा। ये कहाँ से आया बात, देखो, क्योंकि सबके सब ये शुरुआत में वी यू वन से जा रहा था, वी वन से हिट कर दिया, तो फाइनल वेलोसिटी जो आ रहा है वी वन, उसी से सबके सब अल्टीमेटली चल रहे हैं, ठीक है। जो यहाँ पर शुरुआत में दिखा रहे थे ये सब के सब देखो अल्टीमेटली जिस रफ्तार से इधर जा रहा है उसको कहते हैं। अब ऑन एवरेज बात, हम एक एक ऊपर तो बात कर ही नहीं सकते ना, इसलिए हम इस पर डिस्कस कर रहे हैं कि एक एक पे बात नहीं कर रहे हैं, ऑन एवरेज बात कर रहे हैं। पूरा बल्क में बता कि एक लाख इलेक्ट्रॉन जब चल रहा है तो कैसे चल रहा है, या एक करोड़ इलेक्ट्रॉन जब चल रहा है तो उस पर, इसलिए हम एक एक पर बात नहीं कर रहे, सब पे बात कर रहे हैं। अच्छा, एक बात यहाँ पर ये याद रखना है कि एक्सेलरेशन जो है, जो कि तुम जानते हो E by E by M है, ये तो कांस्टेंट है ना। अगर हम ई कांस्टेंट रखें, व्हेन ई कांस्टेंट रखें, अगर हम इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट रखें तो एक्सेलरेशन सब इलेक्ट्रॉन का कांस्टेंट होने वाला है, एकदम चेंज नहीं करेगा, क्योंकि ई चेंज नहीं कर रहा है, चार्ज है इलेक्ट्रॉन का, वजन भी चेंज नहीं कर रहा, तुम इलेक्ट्रिक फील्ड भी चेंज नहीं कर रहे हो, ये सब कांस्टेंट हो गया यहाँ से। बैठा दिमाग में? तो ये हो गया हमारा ड्रिफ्ट वेलोसिटी। तो अब हम एक दो बात कर सकते हैं कि भी जो होगा फाइनल वेलोसिटी वी डी बराबर क्या लिख दोगे, यू नेट प्लस में A net into tau net लिख दो, ऐसे करके v बराबर यू प्लस में ए टी लगा देते हैं। तो वी डी का वैल्यू क्या हो गया, शुरुआत में रफ्तार जीरो, एक्स में क्या लिखोगे, E by M into tau लिखोगे। समझ में आया बात? तो वी डी का वैल्यू क्या हो गया तब देखो तो E E tau by M है हो गया, तो वी डी का वैल्यू हो गया E E tau by M. बैठ गया दिमाग में, कोई सवाल नहीं होना चाहिए यहां से। रुक जाओ थोड़ा सा, हम ज़्यादा जगह नहीं लिए थे, ठीक है, थोड़ा डिटेल में पढ़ा रहे हैं इसलिए हमको थोड़ा जगह मिल रहा है, हम सोचे नहीं थे कि इतना खींचेंगे, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं कि सब चीज़ बता ही दें, तुम लोग को ज़्यादा एफर्ट ना करें, है ना, पढ़े। तो एक फॉर्मूला हमारे पास पहले से आ चुका है, वी डी का वैल्यू बता दो, एक था जे डी, याद है, जे बाय एन ई, और दूसरा भी आया है ई ई टाउ बाय एम, आया है क्या? देखो ये फॉर्मूले याद होने चाहिए। अब पहली बात तो ये तुम इंश्योर करो तुम्हें ये फॉर्मूला याद है, याद है, है ना, याद होना चाहिए, ठीक है। नहीं होगा तो इसके बाद गाड़ी उलट गया सीधा, क्योंकि हमको दोनों को इक्वल करना है। यहाँ से क्या करोगे तो जे इक्वल टू क्या दिख रहा है, एन ई स्क्वायर है ना, ये फिर एन ई स्क्वायर कर लो, एन ई ई क्यों लिख दिया हम, ई स्क्वायर कर लेते हैं, J equal to N E square E tau by M ऐसे, ठीक है। थोड़ा ध्यान से देखो, जे बराबर क्या दिख रहा है, N E square tau by M into E. अब बाकी ये सब देखो तो कांस्टेंट है क्या, ये पूरा का पूरा हिस्सा कांस्टेंट है, क्योंकि number of electron per, per unit volume हमारा मान लेते हैं कांस्टेंट है, इलेक्ट्रॉन का चार्ज कांस्टेंट है, अरे average relaxation time at given temperature हमने कांस्टेंट मान के रखा है। ये जो ऑन एवरेज कोलिजन हो रहा है सबका सेम ही हो रहा है, वजन इलेक्ट्रॉन का सेम रखे हैं, ये पूरा कांस्टेंट हो गया। और इसी को बोलते हैं सिग्मा कंडक्टिविटी। तो जे इक्वल टू हो गया सिग्मा इंटू ई, और यही है हमारा ओम्स लॉ। ये क्या है, ओम्स लॉ है। और सिग्मा को क्या बोलते हैं, कंडक्टिविटी। इसका वैल्यू क्या आ गया देखो तो N E square tau by M. Clear है। अब बताओ एक बात, छोटा सा एक दो चीज याद रखना है यहाँ से, यहाँ तक क्लियर है ना, कंडक्टिविटी ये आ गया। अच्छा एक दो चीज और, अ, देख ही लेते हैं यहाँ से, यहीं पर लिख देते हैं जे और ई में रिलेशन। अगर हम इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ाएंगे तो जे बढ़ेगा, ये कहना चाह रहा है ये ओम्स लॉ, ठीक है। तो समझ आया बात ना, इसका स्लोप जो आएगा, जो टेन थीटा आएगा वो क्या आएगा, J equal to sigma into E है ना, तो स्लोप आ जाएगा सिग्मा।
ठीक है, तो जे ई कर्व का कहेगा सिग्मा बताओ, सॉरी कौन, स्लोप बता दो तो सिग्मा आएगा, है ना। अरे देखो ना, y बराबर m x plus c J J by E perpendicular upon base करोगे जे बाई ई क्या आएगा, सिग्मा ही तो आएगा। समझ में नहीं आ रहा। मान लो किसी भी ई पर जे है तो टेन थीटा कितना हो गया, परपेंडिकुलर अपॉन बेस ना, तो जे बाई ई क्या है, सिग्मा ही तो है। बात समझ में, ये चीज आ जाएगा यहाँ से, क्लियर है यहाँ तक। और एक दो चीज लिख लेते हैं कि सिग्मा आ गया हमको, सिग्मा का वैल्यू क्या होता है, rho equal to one by sigma होता है ना, rho equal to one by sigma. Rho याद है, पढ़े हो, रेसिस्टिविटी, ये क्या है, रेसिस्टिविटी, ये क्या हो जाएगा, एम बाय एन नीट, याद रखना है एम बाय नीट, फॉर्मूला याद रखना चाहिए, बोलो एम बाय नीट यानी कि एन ई स्क्वायर टाउ, है ना, एम बाय नीट हो गया रो। एकदम याद हो जाना चाहिए फॉर्मूला, चाहे जो हो जाए, धरती इधर से उधर हो का ही नहीं जाए, रो का ये फॉर्मूला याद होना चाहिए। और रेसिस्टेंस का वैल्यू हमको पता है, दो फॉर्मूला फटाफट हम अभी यूज कर लेते हैं यहीं पर, एक कंडक्टेंस हो जाएगा और एक हो जाएगा रेसिस्टेंस, है ना, एक हो जाएगा रेसिस्टेंस। तो रेसिस्टेंस याद है, R equal to rho L by A, है ना, तो क्या लिखोगे, M by NEET into L by A, ठीक है, M by NEET N E square tau into L by A, ये हो गया रेसिस्टेंस। और कंडक्टेंस को कप्पा से नोट करते हैं, किससे नोट करते हैं, कप्पा से, के का होता है वन बाय आर के उल्टा, तो कप्पा का वैल्यू क्या हो जाएगा, आर का उल्टा, यानी कि NEET by M into A by L, ठीक है, ये हो गया। ठीक है, तो ये जो पूरा का पूरा स्क्रीन है इसको रट जाना है, चाहे जैसे भी रटो, लेकिन फॉर्मूला रेसिस्टिविटी का पता होना चाहिए, एम बाय नीट याद रहेगा, एम बाय नीट। तो कंडक्टिविटी याद हो गया, नीट बाय एम, ठीक है, रेसिस्टेंस रो एल बाई हम लोग टेंथ में पढ़े हुए थे, तो रो के जगह पे एम बाय नीट पुट करेंगे, एल बाई ए से मल्टीप्लाई कर लेंगे, उसी घुमा देंगे, कंडक्टेंस हो गया। समझ में आया बात। और ऊपर में ड्रिफ्ट वेलोसिटी का formula J by N E, J नहीं होता है, और ई टाउ बाय एम तुमको ये पता होना चाहिए। तो ये पूरा का पूरा जितना सारा कहानी इसी में आ गया है। अब रेसिस्टिविटी टेम्परेचर डिपेंडेंस, एक छोटा सा चीज सोच के देखो, अगर हम कहें कि टेम्परेचर बढ़ रहा है, टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो क्या-क्या होने वाला है, ठीक है। एक छोटा सा चीज हम इस पे लेने के पहले, अच्छा यहीं लिख देते हैं, मोबिलिटी म्यू क्या था, मोबिलिटी म्यू क्या था याद है, drift velocity per unit electric field था। और ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या था देखो तभी, drift E tau by M है क्या, देखो यहाँ पर ड्रिफ्ट वेलोसिटी किसके बराबर है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी जो है यहाँ पर ई टाउ बाई एम दिख रहा है, यहाँ पर दिख रहा है इस वाले में, यहाँ पर आ गया समझ में। तो यहाँ पर हम ई टाउ बाई एम देख रहे हैं, तो यहाँ पर लिख देते हैं ई ई टाउ बाई एम। तो क्या दिख रहा है यहाँ से, ई टाउ बाई एम। समझ में आया? ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला बना हमारे पास। तो mobility, how mobile is the electron, electric field हम बढ़ाएंगे तो कैसे इलेक्ट्रॉन आराम से मूव कर पा रहा है, हम उसी को कहेंगे मोबिलिटी, ठीक है। तो ये हमारा डिपेंड कर रहा है, देखो ई बाई एम तो छोड़ दो, रिलैक्सेशन टाइम पर, ठीक है। तो अगर हम टेम्परेचर बढ़ा देंगे तो इलेक्ट्रॉन को मिलेगा एनर्जी, इलेक्ट्रॉन को मिलेगा एनर्जी, एनर्जी मिलेगा तो इलेक्ट्रॉन धड़ाधड़ वाइब्रेशन करेगा, यानी कि फटाफट कॉलिजन करना स्टार्ट होगा, यानी कि टाइम ऑफ कॉलिजन घट जाएगा, जल्दी जल्दी कॉलिजन कर रहा है ना, तो टाइम ऑफ कॉलिजन घटेगा, तो टाउ घट गया तो मोबिलिटी क्या हो गया, घट गया, क्योंकि देखो डायरेक्ट रिलेशन है ना, और मोबिलिटी अगर घट गया तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या हो जाएगा, घट जाएगा, याद रहेगा, ड्रिफ्ट वेलोसिटी घट गया। इसमें तो और कुछ नहीं दिख रहा हमको। और देखो यहाँ पर से अगर ड्रिफ्ट वेलोसिटी घट गया तो करंट इंटेंसिटी घट जाएगा ना, क्योंकि ये दोनों डायरेक्ट रिलेशन में जा रहा है, तो करंट इंटेंसिटी यानी कि जे घट जाएगा, और जे घटने से करंट घट जाएगा, क्योंकि J equal to I by A होता है, तो वो भी घट गया। और कुछ बचा है यहाँ पर से देखो तो, और दो चीज़ और है, एक है हमारा कंडक्टेंस, एक हो गया कंडक्टिविटी, यानी कप्पा में भी देखो टाउ ऊपरे में है, अगर टाउ घटा, यहाँ पर देखो कप्पा ये वाला सीन में है ना, ये दिख रहा है टाउ है ना, तो यहाँ पर भी कप्पा में भी टाउ ऊपरे में है, तो अगर टाउ घटेगा तो कप्पा भी घट जाएगा, यानी कप्पा जो है, कप्पा मतलब कंडक्टेंस, वो भी घट गया, और कंडक्टेंस घट गया तो सिग्मा भी घट गया। अब सोच के देखो अगर कंडक्टेंस घट रहा होगा तो रेसिस्टेंस बढ़ रहा होगा, क्योंकि इन्वर्स रिलेशन चलता है, तो रेसिस्टेंस बढ़ेगा और रेसिस्टिविटी बढ़ेगा, बस ये दोनों बात याद रखना है। यानी कि हम लोग ऑलरेडी जानते थे कि टेम्परेचर के बढ़ने से रेसिस्टेंस और रेसिस्टिविटी बढ़ जाता है, बाकी जो नहीं जानते थे, जितने सारे नए नए टर्म्स जो ट्वेल्थ में आए हैं, वो सारे के सारे टर्म घट जाता है टेम्परेचर के बढ़ने से। यह बात याद रहेगा, एकदम ऐसे कॉमन सेंस की तरह बैठा लो कि जो चीज़ हमने टेंथ में पढ़ा था और ट्वेल्थ में पढ़ा, दोनों में क्या डिफरेंस आया, रेसिस्टेंस और रेसिस्टिविटी के साथ में बहुत ज़्यादा चीज़ आया। टेंथ में पढ़े थे बात टेम्परेचर बढ़ने से रेसिस्टेंस बढ़ जाता है, तो ऑलरेडी यहाँ पर भी नया चीज़ थोड़ी पढ़ेंगे, लेकिन जो नहीं पढ़े तो वो सब घट रहे हैं, ऐसे हम ऐसे दिमाग में रखते हैं ना, समझ बात? चलो ठीक है। अच्छा एक दो चीज़ और कि अगर ये रेसिस्टेंस, तो हम रेसिस्टेंस देखते हैं टेम्परेचर कैसे डिपेंड करता है, तो आर नॉट वन प्लस में अल्फा इंटू टी के हिसाब से रेसिस्टेंस डिपेंड करता है। उस तरह से रेसिस्टिविटी कैसे डिपेंड करता है, तो रो नॉट वन प्लस में अल्फा इंटू टी ऐसे बढ़ जाता है। अल्फा को बोलते हैं क्या है बोलो तो, टेम्परेचर कोएफिशिएंट, टेम्परेचर कोएफिशिएंट बोलते हैं, समझ गए बात को। अल्फा को बोलते हैं टेम्परेचर कोएफिशिएंट, यानी किसी भी टेम्प, और आर नॉट क्या है यहाँ पर से, रेसिस्टेंस at R naught क्या है, resistance at 0 degree Celsius. R क्या है, resistance at T degree Celsius, ठीक है, इस तरह से करके। तो ये लीनियर, अ, रिप्रेजेंटेशन दिखाएगा, यानी कि रेसिस्टेंस और टेम्परेचर के बीच में अगर हम ग्राफ देखें तो हम बोलेंगे जब समय टेम्परेचर 0 था उस समय रेसिस्टेंस आर नॉट था और उसका टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं तो कुछ इस तरह से ग्राफ भागेगा। इसका स्लोप क्या होगा, अल्फा होगा। क्या होगा स्लोप, अल्फा, है ना। इसका जो स्लोप आएगा टेन थीटा, तो यहाँ से टेन थीटा का वैल्यू क्या आएगा, यहाँ से ये स्लोप क्या आ जाएगा, देखो R naught into alpha into T, तो आर नॉट इंटू अल्फा आ जाएगा। समझ गया बात को, y बराबर एम एक्स प्लस सी से हमने ये चीज़ कलेक्ट कर लिया। बात समझ में आ गया। अब ऐसे सवाल क्या पूछ सकता है, बोलेगा कि, अ, 10 डिग्री सेल्सियस पर रेसिस्टेंस इतना है, 20 पर कितना होगा, अल्फा दिया होगा इतना, है ना। अच्छा, इसका यूनिट क्या होगा, अ, डिग्री सेल्सियस इनवर्स, पर डिग्री सेल्सियस को बोलते हैं, ठीक है, ऐसा। तो अल्फा बहुत ही छोटा होता है, इसीलिए हम लोग इसमें थोड़ा थोड़ा इंक्रीमेंट ही देख पाते हैं, ज़्यादा नहीं होता है, लेकिन वो ऐड होता है टेम्परेचर के बढ़ने से अल्फा बढ़ जाता है। तो कंडक्टर के केस में टेम्परेचर बढ़ने से बढ़ जाता है, सेमी कंडक्टर के केस में घट जाता है, मामला वहां पर आता है ये बात। चलो आगे देख ही रहे, कुछ वी आई कर्व दिया हुआ। अच्छा, वी और आई का क्या सीन है, आ, अगर यहाँ पर होता जगह तो हम वो भी दिखाई देते, चलो यहीं दिखा देते हैं। हम जानते हैं ना V के, V equal to I R होता है ना, पढ़े तो हाँ। तो J इक्वल टू क्या पढ़े थे, सिग्मा इंटू ई, है ना। J क्या होता है, current flow per unit area. Sigma क्या पढ़े, वन बाय रो। और E क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड आता है, electric field equal to V by length, याद है कि नहीं है? नहीं है सर, ऐसे करके लीजिए, एक वायर ले लीजिए, इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड ई डाल दीजिए और यहाँ पर से वोल्टेज लगा दिए V, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू क्या हो जाएगा, जो वोल्टेज है V बराबर ई इंटू लेंथ हो जाएगा, क्योंकि हमने एल लेंथ का वायर लिया यहाँ से तक, ठीक है। तो ई का वैल्यू हो गया ना V बाई लेंथ। तो देखो तो V इक्वल टू क्या दिख रहा है, V equal to I into rho L by A दिख रहा है, जिसको हम कह देंगे आर, तो I इंटू आर है ना, ओम्स लॉ, ठीक है। ये तब होता है कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल तब होता है जब टेम्परेचर हमारा एकदम कांस्टेंट है, मतलब टेम्परेचर ज़्यादा वेरी नहीं कर रहा है तब, है ना, एक किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर तक बात होती है। लेकिन अगर हम, है ना, किसी, अ, चीज़ पे देखें, है ना, कोई एक कंडक्टर के केस में देखें तो एक गिवन टेम्परेचर के बाद जो मामला हो जाता है थोड़ा कुछ इस तरह का सीन आने लगता है, ठीक है, करंट घटने लगता है। तो करंट बढ़ा नहीं है, वोल्टेज हम बढ़ा रहे हैं, है ना, इस तरह से टेम्परेचर के बढ़ने से। तो इस पार्टिकुलर लाइन के बाद देखो ध्यान से, इस पार्टिकुलर लाइन के बाद इस लाइन ने सीधा वाला जो लाइन है उसको छोड़ दिया, ये भाग गया इधर, है ना। तो कुछ इस तरह का सीन आता है, हकीकत वाली बात है ये, ठीक है। लेकिन ज़्यादा का फर्क नहीं आता, इसलिए हम ज़्यादा इस पर डिस्कस नहीं करते हैं। लेकिन हाँ, कंडक्टर केस में, ये कंडक्टर के लिए, किसके लिए, फॉर कंडक्टर, ठीक है, समझ में आया बात, गुड कंडक्टर के केस में। अब यहां से बात क्या कहेंगे, टेम्परेचर जो है बढ़ चुका है, ठीक है, तो ओम्स लॉ किसी एक कंस्ट्रेंट है, Ohm's law, Ohm's law given temperature पर या फिर टेम्परेचर जो है वो कम होना चाहिए 300 केल्विन से, तभी हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, ये बात याद रखना चाहिए। ठीक है, ये ग्राफ देख लो, कंडक्टर केस में था। अगला ग्राफ जो ये पीएन जंक्शन डायोड कहते हैं इसको, ये किसके लिए पीएन जंक्शन डायोड है, आई थिंक लिखा हुआ, हाँ डायोड लिखा है, ये किसके लिए बता दो, पीएन जंक्शन डायोड के लिए। इसमें ये तो सीधा सीधी बात है, ये नॉन ओमिक है, किसके लिए है, नॉन ओमिक कंडक्टर है, ये कंडक्टर तो नहीं है कहेंगे, ये सेमी कंडक्टर है या सेमी कंडक्टिंग डिवाइस है, ये नॉन ओमिक सेमी कंडक्टिंग डिवाइस है। ठीक है, आ, जो अब तो तुम लोग अगर सेमीकंडक्टर पढ़ चुके हो तो तुमको पीएन जंक्शन कर्व का ग्राफ तो पता होगा, नहीं पता होगा तो पता चल जाएगा, पढ़ाई तो थोड़ी ना है। अब देखो यहाँ पर क्या दिक्कत है कि हम जानते हैं कि रेसिस्टेंस जो होता है वो वी बाई आई के बराबर होता है, है ना। तो यहाँ पर जो बेसिकली हर जगह कर्व ही चेंज कर जा रहा है, तो यहाँ पर कर्व अलग है, यहाँ पर कर्व अलग है, तो यहाँ पर इशू ये हो जाएगा कि यहाँ पर हम निकालेंगे रेसिस्टेंस के लिए थोड़ा सा D V by D I निकालेंगे, जिसको हम कहेंगे डायनामिक रेसिस्टेंस होने वाला है। ठीक है, नॉन ओमिक के लिए हम कभी भी रेसिस्टेंस नहीं पता कर सकते, है ना, हर जगह पर मच्छर क्या कर रहा है बीच में। ठीक है, डायनामिक रेसिस्टेंस है। ठीक है, बात समझ, मच्छर बहुत हो गया है जी, तुम लोग की तरफ भी हो गया है, क्या कर सकते हैं। एक और देखो आईवी कर्व दिया हुआ है, है ना, इस आईवी कर्व में ये गैलियम आर्सेनाइड अगेन एक सेमीकंडक्टिंग डिवाइस है और इसका आईवी कर्व अजीब तरह का, ये पीएन जंक्शन डायोड है, पीएन जंक्शन डायोड में ये देखो वीआई कर्व ऐसा आता है। ठीक है, और ये हमारा गैलियम आर्सेनाइड बहुत खतरनाक सेमीकंडक्टर है, जिसका अभी तक उतना ज़्यादा एप्लीकेशन क्रिएट नहीं हो पाया है, क्योंकि इसका फैब्रिकेशन वगैरह बहुत ही लिमिटेड कंडीशन में होता है। ठीक है, और लिमिटेड इन्वायरमेंट में होता है और उसके अजीब से रिलेशन आते हैं इस तरह के। अब दो तीन चीज़ समझ लो, वी आई कर्व का जो स्लोप देता है वो रेसिस्टेंस देता है, इतना तो हम समझ चुके हैं अभी जो पीछे वाला देख रहे थे, तो वी आई कर्व का जो स्लोप है वो रेसिस्टेंस देता है। ठीक है, तो यहाँ पर भी देखो, तो अगर आप कहीं पर भी स्लोप निकालें, है ना, इस जगह पर अगर हम स्लोप निकालने का कोशिश करें यहाँ पर, तो यहाँ पर स्लोप क्या आएगा, थीटा। तो अगर निकालोगे तो ये क्या होगा, डी वी और ये हो गया डी आई, है ना, तो यहाँ पर हो गया D V by D I. तो ये जो रेसिस्टेंस आने, यहाँ पर रेसिस्टेंस क्या होगा, यहाँ पर D I by D V इतना ना होगा जी, D V by D I होगा ना, बात समझ रहे हो। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि वोल्टेज के बढ़ने से करंट भी बढ़ रहा है, तो करंट बढ़ रहा है वोल्टेज के बढ़ने से, मतलब सॉरी वोल्टेज के बढ़ने से करंट बढ़ रहा है, तो ये सीन आ रहा है यहाँ पर।
वोल्टेज बढ़े, करंट बढ़े, डायरेक्ट रिलेशन हो, मामला ठीक है, हम कहेंगे रेसिस्टेंस हमारा पॉजिटिव है। इस हिस्से में देखो तो यहाँ पर ये, यहाँ पर, यहाँ पर स्लोप जीरो आ गया है, इस हिस्से में यहाँ पर, यहाँ पर स्लोप निगेटिव आ गया है ना, यहाँ पर स्लोप फिर जीरो आ गया, यहाँ पर स्लोप पॉजिटिव आ गया। इस तरह का बात समझ में आता है तुम लोग को, स्लोप पॉजिटिव निगेटिव समझ में आता है। तो वही कह रहा है निगेटिव रेसिस्टेंस रीजन है, इधर पॉजिटिव रेसिस्टेंस रीजन है, है ना। तो ये जीरो रेसिस्टेंस रीजन भी आ रहा है देखो कहीं पर, तो उस जगह पर थोड़ा सा भी आगे पीछे बढ़ रहे हैं तो रेसिस्टेंस ही जीरो आ रहा है। तो ये थोड़ा सा वेरिएशन वगैरह तुम लोग को इस तरह ग्राफ दे देगा तो कहेगा कहाँ से है ना, ऐसे करके एक बना देगा ए बी सी डी बना देगा, कहेगा बताओ कहाँ कहाँ पॉजिटिव है, कहाँ कहाँ निगेटिव है, तो कहेंगे सर बी सी रीजन में निगेटिव रेसिस्टेंस है। बात समझ में आया? स्लोप तो पता है ना इतना बात। देख लो आप तीसरा चीज, एक कॉपर के बारे में बात कर रहा है। तो कॉपर के केस हमने अभी दिखाया था यहाँ पर कंडक्टर के केस में, देखो कंडक्टर के केस में, कंडक्टर के केस में हमने रेसिस्टेंस कुछ इस तरह से दिखाया था। देखो ये वाला, ये जो ग्राफ है ये रेसिस्टेंस दिखाया था ना, अगेन रेसिस्टिविटी का भी उसी तरह ग्राफ है, क्योंकि resistance directly proportional to resistivity हो जाएगा। यहाँ पर रेसिस्टिविटी तीन चीज का दिखा रहा है, एक है कॉपर, दूसरा है नाइक्रोम और तीसरा है टिपिकल सेमीकंडक्टर। इस कंडीशन में देखो कॉपर के केस में अगर टेम्परेचर ऑलमोस्ट देखा जाए 50 डिग्री सेल्सियस आसपास रेसिस्टिविटी बढ़ उठ नहीं रहा है, ज़्यादा नहीं बढ़ घट रहा है, लेकिन जैसे ही 50 से ऊपर जा रहा है तो रेसिस्टिविटी एकदम एक्सपोनेंशियली कर सकती है, ड्रास्टिकली चेंज कर गया है, ठीक है। लेकिन नाइक्रोम के केस में जो नाइक्रोम होता है ये इतना खतरनाक चीज़ है कि कितना टेम्परेचर बढ़ जाए रेसिस्टेंस बढ़ भी नहीं करता है, एकदम एकदम कांस्टेंट रहता है, नियरली कांस्टेंट रहता है ना। ऑन इंक्रीजिंग टेम्परेचर, ठीक है, रेसिस्टिविटी है ना हैज नो सिग्निफिकेंट, नो सिग्निफिकेंट चेंज है ना, ये देख सकते हैं यहाँ पर से। देखो तो रेसिस्टिविटी जो है ना बहुत कम बढ़ा, यहाँ से लेकर के मात्र इतना सा ही बढ़ा है, देखो 800 केल्विन तक पहुंच गए है ना, जीरो से लेकर के 800 केल्विन तक पहुंचे तो 1.10 से लेकर के मान लो 1.20 तक गया है, बहुत ज़्यादा तो नहीं है ना, पर ओम पर सेंटीमीटर ज़्यादा का चेंज नहीं आता है, ठीक है। ये बात याद रखना है, एकदम बहुत ज़्यादा चेंज नहीं आता नाइक्रोम के केस में। लेकिन सेमीकंडक्टर के केस में मामला अलग है। सेमीकंडक्टर के केस में टेम्परेचर के बढ़ने से रेसिस्टिविटी घट जाता है, यही प्रॉपर्टी कमाल का है यहाँ पर कि टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो अगर सेमीकंडक्टर पढ़े हो गए तो उसके अंदर में बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स आने लगते हैं वैलेंस बैंड से लेकर के कंडक्शन बैंड में, या फिर डोनर लेवल से कंडक्शन बैंड या वैलेंस बैंड में चीज़ें ट्रांसफर होने लगती है, इस कारण से वहाँ पर कंडक्टिविटी बढ़ जाता है, घटता नहीं है। और इसके लिए अगर पूछेगा अल्फा का वैल्यू तो निगेटिव होता है यहाँ पर, यहाँ पर अल्फा जैसे पॉजिटिव था ना इस वाले में, तो वन प्लस अल्फा कर रहे थे ना, तो यहाँ पर इसके लिए अल्फा निगेटिव हो जाता है, इसके लिए अल्फा निगेटिव हो जाता है सेमीकंडक्टर के केस में। याद रहेगा, बात समझ में आया? इसमें रेसिस्ट टेम्परेचर के बढ़ने से रेसिस्टिविटी घट जाता है। ये एकदम कमाल का डिवाइस है, बात समझ आया? और उससे भी खतरनाक चीज़ है सुपर कंडक्टर। ये तो ठीक ठाक चलता है, चलो सही है, टेम्परेचर के बढ़ने से रेसिस्टेंस बढ़ता है, ये एक नॉर्मल कंडक्टर का कमाल का बात है। लेकिन इसमें एक चीज़ था कि क्रिटिकल टेम्परेचर है ना, क्रिटिकल टेम्परेचर पर जैसे देखो ये है ना, क्रिटिकल टेम्परेचर पर सीधे रेसिस्टेंस जीरो, क्रिटिकल टेम्परेचर पर आते ही रेसिस्टेंस जीरो। एक ये अभी समझ लो कि ऐसा मटेरियल बना नहीं है, आ, ये अभी बना भी है तो बहुत ही, आ, जिरकोनियम ऑक्साइड करके एक मटेरियल है, आई थिंक लिखे हैं कि नहीं लिखे हैं, नहीं लिखे हैं, ठीक है, थोड़ा देख लेना इसमें से। लेकिन ये है इतना मतलब एकदम अजीब चीज़ है, है ना, ड्रीम रेसिस्टेंस ही जीरो हो जाए, सोच के देखो क्या होगा उस समय, आज़ाद होगा इलेक्ट्रॉन चलने के लिए, है ना। तो ये एकदम ड्रीम कंडक्टर है एक, समझे बात को। तो इस तरह का चीज़ है कि क्रिटिकल टेम्परेचर के आने के बाद ये बहुत ही लो टेम्परेचर है, at very very low temperature, critical temperature पर रेसिस्टिविटी या रेसिस्टेंस जीरो हो जाता है, इसी को बोलते हैं सुपर कंडक्टर। बाकी तो उसके बाद ये नॉर्मल कंडक्टर की तरह ही बिहेव करता है। बात समझ में आया? ठीक है। और अगला ग्राफ है हमारे पास V I curve of filament bulb. Filament bulb वाला में देखो यहाँ पर फिलामेंट बल्ब वही नाइक्रोम वायर वाला जो हम पीछे दिखा रहे थे, इस वाले में भी और यहाँ पर भी दिख रहा है। अगर हम वोल्टेज बढ़ा रहे हैं तो करंट फिलामेंट बल्ब, बल्ब समझते हो ना, बल्ब में कौन होता है, टंगस्टन होता है। ये कौन है, टंगस्टन। और वो नाइक्रोम था, वो होता है हीटर में यूज होता है। तो टंगस्टन में कुछ इस तरह ग्राफ आता है, ठीक है। यहाँ पर जो वोल्टेज बढ़ रहा है, है ना, वोल्टेज बढ़ावा नहीं किया, बहुत ज़्यादा खतरनाक करंट है, लेकिन धीरे धीरे करके वोल्टेज बढ़ा तो करंट का जो स्लो बढ़ने का रफ्तार है वो घट गया है, है ना। तो इसलिए यहाँ पर बोला कि यहाँ पर लो रेसिस्टेंस था, इसलिए करंट ड्रास्टिकली चेंज हुआ है, धीरे धीरे करके करंट घट गया है, ये हाई रेसिस्टेंस रीजन है। बात समझ में आया? तो इस तरह का फिलामेंट, तुमको सिर्फ ग्राफ देख लो कैसा होता है, तुमको ये दिमाग बैठ जाना चाहिए कौन सा ग्राफ किस चीज़ के लिए रिलेटेड है, बस याद रहना चाहिए। बोलेगा टंगस्टन के लिए कौन सा, ये वाला के लिए कौन सा, ये किसका, हम कोशिश किया सारा ग्राफ तुम्हारे इसमें आ जाना चाहिए, है ना। चलो फालतू फालतू चीज़ें, ठीक है। अच्छा, series combination of resistance, resistance का सीरीज कॉम्बिनेशन पता है ना, आर वन आर टू, तो आर इक्विवेलेंट क्या होता है, आर वन प्लस में आर टू प्लस में आर थ्री, ऐसे करके चलता है ना, आर एन, ये तो पता होगा, ठीक है। और अगर पैरेलल हो तो one by R equivalent equal to one by R one plus one by R two plus dot one by R N हो जाता है। क्लियर है बात? ये पैरेलल में रेसिस्टेंस को हम लोग इस तरह से करके कनेक्ट कर लेते हैं। अभी ये बच्चा वाला चीज़ क्या पढ़ेगा तुम लोग, है ना, इतना तो पता होगा ही, है ना। कोई सवाल है?
पैरेलल कॉम्बिनेशन ऑफ रेसिस्टेंस में कुछ छोटे छोटे चीज़ें हैं तो हम उसको, अ, काउंट कर लेते हैं। सपोज कर लो कि आर वन है और सेकेंड रेसिस्टेंस आर टू है, ठीक है, इसका आर इक्विवेलेंट बताओ, तो क्या करेंगे, one by R one plus one by R two, वो भी कर सकते हैं, या फिर हम ये वाला लगा लेंगे R one R two by R one plus में आर टू, उसी से निकाले हैं, ये कुछ कुछ फॉर्मूले हैं। अगर सपोज करो तीन रेसिस्टेंस दे दिया है, ठीक है, आर वन है, आर टू है, आर थ्री है, ठीक है, कहेगा इसका आर इक्विवेलेंट बताओ, तो इस बार क्या करेंगे, तीनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो R one into R two into R three by R one R two plus में आर टू आर थ्री प्लस में आर वन आर थ्री, है ना, दो दो को मल्टीप्लाई करके हमने नीचे में ऐड कर लिया। अगला है हमारे पास, सपोज करो कि हमारे पास सारे के सारे इक्वल रेसिस्टेंस हैं, बहुत सारे, है ना, आर वाले, है ना, ऐसे करके, तो इसका आर इक्विवेलेंट हो जाएगा आर बाय एन, क्या हो जाएगा, R by N, N equal resistance parallel, है ना। अगर सपोज करो कि हम कह रहे हैं कि मेरे पास आर है और दूसरा भी आर है, तो इसका आर इक्विवेलेंट क्या होगा, आर बाय टू। बैठा दिमाग में, अब ये सब बच्चा वाला काम है, करते रहना घर में बैठ करके। मान लो आर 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 दे दिया तो आर बाय थ्री हो जाएगा इसका, है ना। बात समझ में आ गया कि नहीं आया। अगर सपोज करो अगर हम ऐसे कर दें कि इसमें यहाँ पर एन आर है, ठीक है, यहाँ पर एम आर है, यानी कि एन टाइम्स आर है, यहाँ पर एम टाइम्स आर है, तो इसका आर इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, सबको मल्टीप्लाई करेंगे, M N R by M plus में एन इंटू आर, ठीक है। तो कुछ ट्राई कर रहा हूँ, one by N R plus one by M R करोगे तो ये आ जाएगा, है ना। तुम लोग थोड़ा ट्राई कर लेना घर में, या फिर अभी भी ट्राई कर सकते हो, आ रहा है कि नहीं आ रहा, है ना, फालतू बात जो कर रहे हो उसको ध्यान में रख करके। अगला है व्हीटस्टोन ब्रिज। व्हीटस्टोन ब्रिज पहचानते ही होगे इसको। व्हीटस्टोन ब्रिज कैसा दिखता है, ये देखो ऐसा, ठीक है, ये रहा ऐसा, एक बीच में गैल्वानोमीटर होता है ऐसे, ठीक है, ये हो गया ऐसे। यहाँ पर कर देते हैं आर वन, यहाँ कर देते हैं आर टू, यहाँ कर देते हैं आर थ्री, यहाँ पर कर देते हैं आर फोर, ठीक है। और गैल्वानोमीटर में जो करंट जाता है हम उसको कहते हैं आई जी, गैल्वानोमीटर करंट को कहते हैं आई जी। और हमने यहाँ से इसको एक सेल से कनेक्ट कर दिया, ठीक है, इसका नाम दे दिया ए, इसका नाम दे दिया बी। समझ में आया बात? अगर हम ऐसा कह रहे हैं और हमने ऐसा एज्यूम किया कि अगर ऐसा हो जाए कि आई जी का वैल्यू जीरो है, यानी गैल्वानोमीटर ने कोई डिफ्लेक्शन ही नहीं शो किया, that means galvanometer shows no deflection, इसने कोई डिफ्लेक्शन शो नहीं किया है। देन कह सकते हैं क्या वी ए और वी बी बराबर है। अगर वोल्टेज ए पर और वोल्टेज बी पर बराबर है तो करंट ना तो इधर से इधर जाएगा ना इधर से इधर जाएगा। करंट चलने के लिए हाई होना चाहिए, लो होना चाहिए, यानी current always flows from higher potential to lower potential, high से लो की तरफ करंट जाता है। जब दोनों बराबर ही होगा तो करंट ना हिलने सुनने जाएगा ना इधर से जाएगा। बात समझ आया? तो अगर ऐसा कुछ होता है तो हम कह देंगे ए का वोल्टेज बी के वोल्टेज के बराबर है। इसका मतलब हो गया वी ए माइनस वी बी क्या हो गया, जीरो, पोटेंशियल डिफरेंस ही जीरो हो गया।
ठीक है, यहाँ तक बात। और अगर ऐसा होता है then R one by R two, अजीब सा रिलेशन दिखता है यहाँ पर, R three by R four, कमाल का रिलेशन है ये, पता रहना चाहिए। अब पता होगा ही तुम लोग को, है ना, ऐसा कुछ है नहीं जो नहीं पता होगा इसमें से। समझ में आ गया बात, क्लियर हो गया। जैसे एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, है ना, एक है यहाँ पर एक रेसिस्टेंस है, ठीक है, एक रेसिस्टेंस है यहाँ पर, एक रेसिस्टेंस है, ये भी रेसिस्टेंस है, ये भी रेसिस्टेंस है, ठीक है। ऐसे करके ये कर दिया 5 ओम है, ये 10 ओम है, ये 20 ओम है और ये मान लो आर है, और यहाँ पर 40 ओम कर दिया है, इसका नाम कर दिया ए और इसका बी। कह दिया कि फाइंड करो आर, अगर करंट जो है इसमें जो जा रहा है वो जीरो है, ये क्वेश्चन कर दिया ऐसे करके, ठीक है। अब कहने का मतलब क्या है कि 40 ओम वाले में करंट नहीं जा रहा है, इसका मतलब क्या हो गया कि अगर इसमें करंट जा ही नहीं रहा है, इसका मतलब this by this equal to this by this है, है ना। इसका मतलब क्या हो गया, five by ten equal to twenty by R है ना, तो आर का वैल्यू कितना हो गया देखो तो 40 है क्या। हाँ सर, बात समझ में आया कि नहीं आया? इस तरह से हम लोग सॉल्व कर सकते थे इसमें। जैसे और एग्जाम्पल ले सकते हैं यहाँ पर, सपोज कर लेते हैं हमने एक एग्जाम्पल लिया कुछ इस तरह से, ये एक, हाँ, चलो ठीक है, हम यहीं पर दिखा देते हैं ऐसे, ठीक है। एक रेसिस्टेंस यहाँ कनेक्ट कर दिया, एक रेसिस्टेंस यहाँ कनेक्ट कर दिया, कहा कि ये बताओ ये आर है, ये भी आर है, ये भी आर है, ये भी आर है, ये भी आर है, है ना। तो ये भी एक व्हीटस्टोन ब्रिज है, ये क्या है, व्हीटस्टोन ब्रिज है, ए और बी के बीच में, यहाँ दिख रहा है कैसे व्हीटस्टोन ब्रिज है, देखो this by this equal to this by this हो रहा है, ठीक है। तो ये ब्रिज की तरह काम करेगा, this by this equal to this by this हो रहा है, तो ये जो हिस्सा है ये हमारा हो गया ब्रिज, ये क्या है हमारा ब्रिज, ठीक है। यहाँ पर भी ये जो गैल्वानोमीटर था ये हमारा ब्रिज था, ठीक है। और ये कैसा बैलेंस, ये बैलेंस वाला है, ठीक है, बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज इसको बोलते हैं। अनबैलेंस भी हो सकता है, हम लोग वहाँ किरचॉफ लॉ वगैरह लगा लेंगे उसमें, ठीक है, यहाँ तक बात। और अगर ऐसा होता है तो इसका आर इक्विवेलेंट क्या होगा, इसका आर इक्विवेलेंट अगर सारे ही रेसिस्टेंस सेम हो व्हीटस्टोन ब्रिज के तो इसका आर इक्विवेलेंट आर होता है। मेरे सारे स्टूडेंट को पता है ये बात, क्लियर है, तुम लोग को ध्यान से इस बात को समझना, ठीक है। और एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक दो एग्जाम्पल जो तुम्हारे कॉपी से हम इलस्ट्रेट करना चाहते हैं। यहाँ पर सपोज कर लो हमने एक ये सवाल बना लिया ऐसे, ठीक है, ऐसे ये तो ड्रॉ कर लेना चाहिए था ना, फालतू का समय हम बर्बाद कर रहे हैं इसमें। बाकी तुम लोग को पता है ना जी, आर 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 हर जगह डाल दिए, ठीक है, बाकी हर जगह आ रही है, ठीक है। तो एक बात बताओ, इसका इक्विवेलेंट क्या होगा? क्या हम ये कह सकते हैं, ध्यान से देखना, यहाँ से ये वाला कम से कम तो टू आर हो जाएगा, है ना, ये दोनों सीरीज में है, साफ साफ दिख रहा है, ये दोनों सीरीज में है कि नहीं दिख रहा है, इसका तो हो गया टू आर और ये हो गया हमारा आर, है ना, ये हो गया आर, तो two R is parallel to R नहीं हुआ, इसका आर इक्विवेलेंट क्या होगा, टू आर बाई थ्री हो जाएगा क्या? कैसे निकालोगे, two R into R by two R plus में आर, दो रेसिस्टेंस अगर हो तो दोनों का मल्टीप्लाई बाय दोनों का सम कर लेंगे, तो बेसिकली क्या आएगा, टू आर बाई थ्री आ जाएगा। तो क्या टू आर बाई थ्री ये हुआ, इधर भी टू आर बाई थ्री हुआ, इधर भी टू आर बाई थ्री हो गया, इधर भी टू आर बाई थ्री हो जाएगा, है ना, टू आर बाई थ्री, और ये भी हो जाएगा टू आर बाई थ्री। अगर two R by three, two R by three, two R by three हो रहा है तो हम कह देंगे इसमें से कोई करंट नहीं जाएगा, इसमें से कोई करंट नहीं जाएगा, क्योंकि this by this, this by this का रेशियो सेम हो गया। अगर रेशियो सेम होगा इसमें करंट नहीं जाएगा और सारे ही रेसिस्टेंस इक्वल हैं जिसका वैल्यू है टू आर बाई थ्री, तो आर इक्विवेलेंट भी क्या आएगा इसका, टू आर बाई थ्री, याद रहेगा। तो कुछ इस तरह के सवाल, भयानक तो ये भयानक टाइप का लग रहा होगा लेकिन है आसान, है ना। चलो ठीक है, इलस्ट्रेशन वगैरह देखते रहना अपने बुक में से जहाँ से तुम सॉल्व कर रहे हो। बाकी combination of series, sorry combination of cell in series के ऊपर बात करते हैं। तो हमारे पास बहुत सारे सेल हो सकते हैं, ठीक है, कुछ इस तरह से करके, ठीक है, हमने कुछ इस तरह से ले लिया, इस सब का ई आर ई आर है ना, हमने बना लिया ये, ठीक है, ई आर मतलब बेसिकली ई आर यहाँ पर भी है, है ना, सबके इंटरनल रेसिस्टेंस है आर, और हमने बेसिकली एन सेल्स कनेक्ट किया है। तो यहाँ पर दो तीन बात हम यहाँ पर लिखना चाहते हैं कि बता दो इस सर्किट में नेट वोल्टेज कितना है, जबकि हम बाहर से आर लगा के रखे हुए हैं, तब बताओ नेट वोल्टेज कितना है। सर एक सेल, दूसरा सेल, तीसरा सेल, इस तरह से एन सेल लगा हुआ है सीरीज में, तो एन ई हो जाएगा क्या? समझ रहे हो बात को? क्योंकि आर नेट बता दो, तो सर एन आर तो सीरीज में इधर भी है, एक और आर है, तो एन आर प्लस में आर हो जाएगा। तो सर पावर बता दीजिए, तो आई इक्वल टू क्या हो जाएगा, वोल्टेज बाय रेसिस्टेंस, तो हो गया N E by N R plus में आर। बैठा दिमाग में कि नहीं आया? अब एक बात याद रखना, अगर हमको आई मैक्सिमम चाहिए, अगर हमको चाहिए आई मैक्सिमम, तो हम एन आर का वैल्यू आर के बराबर कर देंगे। ये बात एक है, नीचे का जो डिनोमिनेटर है ना, एन आर और आर को बराबर कर देना, ठीक है। तो for I maximum, for I maximum, समझ में आया बात? एन आर का वैल्यू आर हो जाएगा। इतना बात समझ में आ रहा है ना? तो अगर आई मैक्सिमम करवाना है तो एन आर का वैल्यू आर के बराबर कर लेना, तो एन आर की जगह पर आर पुट कर लेंगे तो आई मैक्सिमम का वैल्यू क्या हो जाएगा, आई मैक्सिमम का value N E by N R के जगह पे आर पुट कर सकते हैं या फिर आर के जगह पे एन आर पुट कर सकते हैं। क्या पुट करेंगे? एन आर के जगह पे आर, एन आर के जगह पे आर, तो बेसिकली आर प्लस में आर हो गया, तो N E by two R हो गया, ठीक है। तो क्या हो गया, देखो ध्यान से, एन गुना बढ़ गया क्या, करंट क्या हो गया, एन गुना बढ़ गया, ठीक है। तो ये हमारा फिजिबल कंडीशन आएगा करंट के लिए, याद रहेगा। बोलेगा पावर मैक्सिमम बता दो, है ना, पावर बराबर क्या हो जाएगा, आई इंटू ई हो जाएगा, ई नेट। तो करंट तो पता है ना ये, और इसे मल्टीप्लाई कर लेंगे तो एन स्क्वायर ई बाय, है ना, एन आर प्लस में आर हो जाएगा ना, एन स्क्वायर ई स्क्वायर, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आया। और पावर मैक्सिमम क्या हो जाएगा, पावर मैक्सिमम के लिए यहाँ पर बस टू आर पुट कर लेंगे, तो N square E square by two R हो जाएगा हमारा पावर मैक्सिमम। इतना बात याद रहेगा कि नहीं रहेगा। सीरीज में पैरेलल में अगर हम बात करें, हमारे पास बहुत सारे सेल पैरेलल में लगे हुए हैं, ई आर हम तेज लिखा रहे हैं, तेज लिखा रहे हैं जी, हाँ तेज लिखा रहे हैं जी, हम्म, अच्छा ठीक है, धीरे धीरे लिखते हैं। ई आर हमारे पास बहुत सारा है, क्लास थोड़े चल रहा है, मगअप चल रहा है ना, तो बस तो पढ़ा हुआ तो सब है ये, देखो, और बस एक छोटा सा रिकॉल कर रहे हैं कि हाँ ऐसा कुछ हम लोग पढ़े हुए थे, ठीक है। तो हमारे पास इस बार ई नेट पैरेलल में हम क्या सीखे थे, वोल्टेज सबका सेम ई हो जाएगा, ठीक है। आर नेट क्या हो जाएगा इसमें, हमने सबको एक लोड से कनेक्ट किया हुआ है ऐसे आर से, आर नेट क्या हो जाएगा सर, हमारे पास आर रेसिस्टेंस पैरेलल में कनेक्टेड है एम टाइम्स, हमने एम टाइम्स किया हुआ है तो आर बाय एम हो जाएगा, अभी सिखाए थे एम, तो आर बाय एम हो जाएगा, और प्लस में एक और आर लगा हुआ है तो बेसिकली आर प्लस में एम आर बाई एम हो जाएगा ये। अगर पूछेंगे आई बता दो तो आई क्या हो जाएगा, E net by R net, तो ई नेट कितना, ई एम ऊपर भेज देते हैं, आर प्लस में एम आर हो गया। बात समझ में आया। और यहाँ से अगर हम निकालेंगे कि आई मैक्स, क्या निकालेंगे, आई मैक्सिमम करवाना है फॉर आई मैक्सिमम, तो क्या लिखेंगे, आर का वैल्यू एम आर के बराबर हो जाएगा, आर का वैल्यू एम आर का, ये बताए थे नीचे का डिनोमिनेटर के दोनों वैल्यू बराबर हो जाए, तुम वही D I by D R कर लोगे तो भी जीरो करने से आ जाएगा, तुमको ये डेटा पता होना चाहिए, इतना बात सीधा आई मैक्स करवाने के लिए। तो आई मैक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो एम ई बाय, है ना, यहाँ पर एम आर और एम आर पुट कर लेते हैं तो टू एम आर हो जाएगा यहाँ से, रुक जाओ, आर नहीं यूज करते है ना, हमको बेसिकली चेक करना आर के साथ में क्या रिलेशन है ना, तो टू आर हो जाएगा, है ना। तो बेसिकली हो गया M times of E by two R. अच्छा, दो बार कहीं लिख दिया, बात समझ रहे हो ना क्या कहना चाह रहे हैं। तो एम टाइम्स हो गया हमारा इतना करंट। क्लियर है बात। पावर भी निकालने के लिए बस आई इंटू ई करना था, आ जाता हमारा सॉल्यूशन। पढ़ा दिमाग में? ओके। अब है मिक्स्ड कॉम्बिनेशन, हमारे पास एन सेल सीरीज में है और एम सेल पैरेलल में है, तो लेट कर ले रहे हैं N number of cells in series, है ना, and M of them are in parallel, that means capital N बराबर एम एन हो जाएगा, जो कि टोटल नंबर ऑफ सेल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? टोटल नंबर ऑफ सेल। यानी कि इधर से हमने एन का जाला बनाया है सेल का, फिर N cell, N cell, N cell, N cell करते हुए एम टाइम्स हमने इस तरह से सीरीज बना दिया है। बात समझ में आया? इस तरह से हमने ये किया है। कहने का मतलब समझ रहे हो, लोग बना ही देते हैं, चाह नहीं रहे थे बनाना, मेहनत लगता है जी, बहुत लिखना पड़ रहा है। ठीक है सर, मेहनत नहीं कीजिएगा तो बड़ा कैसे बनिएगा। ओके समझ गए, बड़ा नहीं बनना है, बड़ा तो वो होता है जो दही में पड़ा होता है। समझ रहे हो बात को? क्या हम बोल रहे हैं जी, कुछ समझ में आ रहा है तुम लोग को? सर एन सेल ऐसे लगा हुआ है, ऐसे करके एम सेल लगा हुआ है, बात समझ में आया? और ऐसे करके हमने कैपिटल आर भी यहाँ से कनेक्ट किया हुआ है। सर ई नेट बता दीजिए इसमें। सर एन ई, फिर एन ई, एन ई, एन ई, सब में एन ई हो जाएगा क्या? पैरेलल में तो सेम ही रहेगा। आर नेट बता दीजिए सर, तो N R, N R, N R, तो एन आर बाई एम हो जाएगा, एन आर बाई एम हो जाएगा, और प्लस में एक और आर है, तो आई का वैल्यू क्या हो जाएगा? एन ई इंटू एम, है ना, यहाँ से लिख लूँगा ना, एन आर प्लस में एम आर बाई एम हो जाएगा ना, तो M N E by N R plus में एम आर हो गया, ये हो गया करंट। ठीक है, और आई मैक्सिमम करवाने के लिए आप करेंगे, नीचे का डिनोमिनेटर दोनों सेम, तो एन आर का वैल्यू एम आर के बराबर हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? ठीक है, मिक्स्ड कॉम्बिनेशन आ गया यहाँ से। अब एक आ रहा है इंटरनल रेसिस्टेंस ऑफ सेल बता दो, इंटरनल रेसिस्टेंस ऑफ सेल बता दो। तो सेल कैसे काम करता है? तो सेल के अंदर में हमने एक काम किया है ना, ये देखो सेल बना रहे थे, सपोज करो कि हमने एक सेल बनाया, सेल के अंदर यहाँ पर से हमने कॉपर का रॉड रखा, इधर से एक जिंक का रॉड रखा है ना, इतना जानते होगे, और एक रेसिस्टेंस लोड लगाया, ये की है, ठीक है, समझ गए बात को। जैसे की टैप करोगे है ना, इसके अंदर में ये एक इलेक्ट्रोलाइट है, ये क्या है? इलेक्ट्रोलाइट है, कोई एक आयनिक सॉल्यूशन है एट गिवन टेम्परेचर जिसमें आयनिक डिसोसिएशन है, छोड़ो हम ये नहीं बताएंगे, समझ रहे हो तो बना बनाया मेरे पास सेल है, <laughs> बाकी तुम लोग इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में पढ़े होगे सेल वगैरह को। मेरा ये कहना है कि जैसे हम यहाँ पर से स्विच ऑन नहीं किए हैं, स्विच ऑन नहीं किए हैं ना, ऐसे ही है इस कंडीशन, दो कंडीशन समझना है ना। Case number 1, when key is not connected, हमने ये की कनेक्ट नहीं किया है, ठीक है, then terminal potential is E, जिसको हम ईएमएफ कहते हैं। ईएमएफ क्या होता है? जब हम सेल से कोई करंट ड्रॉ नहीं कर रहे हैं तब जो वोल्टेज है टर्मिनल के बीच का पोटेंशियल है उसको हम कहते हैं ई। बात समझ आया? और अगर हम करंट ड्रॉ कर रहे हैं तो ये हम करें, ये मेरा पॉजिटिव टर्मिनल है, ये निगेटिव टर्मिनल है, तो निगेटिव के पास बहुत सारे इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, है ना, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, तो करंट कैसे चलेगा? ऐसे चलेगा ना। तो इलेक्ट्रॉन्स हमारे इस हिस्से से इधर की तरफ ड्रॉ करने लगे। बात समझ में आ गई नहीं आया? तो इलेक्ट्रॉन्स हमारे इधर से इधर की तरफ जाने लगा, यानी कि बेसिकली इलेक्ट्रॉन यहाँ से इधर की तरफ मूव करेगा। बात समझ में आया कि नहीं आया? और इलेक्ट्रॉन इस इलेक्ट्रोलाइट के अंदर में मूव करेगा, पूरे सर्किट में मूव करेगा, तो कुछ इंटरनल रेसिस्टेंस होगा आर, तो वो भी कुछ करंट खा लेगा यहाँ पर, ठीक है। तो इस सर्किट को हम ऐसे बना सकते हैं, इस पूरे सर्किट को हम ऐसे बना सकते हैं, मेरे पास है एक रेसिस्टेंस आर, एक है सेल है सी, है ना, ये सेल है और इसका ईएमएफ है ई, ये पूरा मिला करके हो गया सेल, ठीक है, ये पूरा मिला करके सेल हो गया ऐसे, और हमने एक स्विच कनेक्ट कर दिया। जैसे हमने स्विच कनेक्ट किया तो यहाँ से कुछ करंट फ्लो करेगा, तो आई का वैल्यू क्या हो जाएगा तब, वोल्टेज बाय टोटल रेसिस्टेंस हो जाएगा, और यही है हमारा इंटरनल रेसिस्टेंस आर। बात समझ में आया? अब जब हम करंट ड्रॉ कर रहे होंगे तब इसका वोल्टेज बता दो, है ना, तब इसका वोल्टेज बता दो, वी बराबर क्या हो जाएगा, I R, है ना, वी का वैल्यू क्या हो जाएगा, I R. आई कितना दिख रहा है ना, तो E R by R plus में आर को हम कह देंगे वी। समझ रहा हो तुमको? और ये हुआ हमारा जब करंट ड्रॉ कर रहे थे तब जो वोल्टेज मिल रहा है रेसिस्टेंस को वो है हमारा इतना, जो कि थोड़ा कम आएगा, ऑब्वियसली इसे कम आएगा ना, देखो आर ई आर आ रहा है, आर प्लस में आ रहा है। समझ में आया? इंटरनल रेसिस्टेंस बैठा दिमाग में, इलेक्ट्रॉन जब जा रहे हैं इलेक्ट्रोलाइट के अंदर में तो फिर वहां पर जो एक रेसिस्टेंस ऑफर हो रहा है उसको हम कहते हैं सेल का इंटरनल रेसिस्टेंस, ठीक है। किरचॉफ लॉ दो को है, है ना, जगह है मेरे पास, हाँ है, ठीक है। हम पहले बात करते हैं केसीएल का, केसीएल किरचॉफ करंट लॉ, क्या बोलते हैं इसको, किरचॉफ्स करंट लॉ। यहां पर क्या सीन है, ये क्या बोलता है, algebraic sum of all current at any junction is equal to zero. ठीक है, सपोज करो कि कोई जंक्शन हम बना दिए हैं ऐसे करके, है ना, और इसमें हम कुछ करंट वगैरह को लेके जा रहे हैं। एज्यूम करते हैं हमने इसमें आई वन करंट लेके आया, इसमें आई टू लेके आया, इसमें से आई थ्री लेके चले गए, इसमें से आई फोर लेके चले गए, इसमें से आई फाइव लेकर के चले गए। ठीक है, तो जितना आ रहा है इनकमिंग को प्लस रखेंगे, आउटगोइंग को माइनस रखेंगे। तो इनकमिंग कितना दिख रहा है, आई वन और आई टू दिख रहा है प्लस में, और आई थ्री माइनस में, आई फोर माइनस में, आई फाइव माइनस में, इक्वल टू जीरो हो जाएगा नेट करंट। बैठा दिमाग में, समझ में आया बात? सपोज कर लो कि मेरे पास है इस तरह से करके, यहाँ का वोल्टेज मान लेते हैं वी ए है, है ना, ऐसे करके एक है रेजिस्टेंस आर वन, यहाँ का आर टू, यहाँ का वोल्टेज मान लेते हैं वी बी है, और यहाँ से रेसिस्टेंस आर थ्री, यहाँ का वोल्टेज मान लेते हैं वी सी है। ठीक है, कुछ चीज़ समझना यहाँ पर से, एज्यूम कर लेते हैं यहाँ पर से हमने आई वन करंट लिया, इसमें से आई टू चला गया और इसमें आई थ्री चला गया। जंक्शन का पोटेंशियल हम मान लेते हैं एक्स है। लेट क्या कर लिए, एक्स क्या है, जंक्शन पोटेंशियल, ऐसा कुछ। ठीक है, तब इसके लिए हम क-, क्या कंडीशन लिख सकते हैं, एक बात तो यही लिख सकते हैं सर कि आई वन आया है और आई टू चला गया है, तो हम उसको माइनस लिखेंगे और आई थ्री को माइनस लिखेंगे, इक्वल टू जीरो लिखेंगे ना ऐसा। और आई वन क्या होगा, आई वन क्या होगा, आई वन क्या होगा, जो इधर से इधर की तरफ करंट जा रहा है वो क्या होगा, तो करंट क्या चलता है, हाई से लो की तरफ चलता है, तो हाई होगा ना, तो वी ए, वी ए और एक्स क्या हो जाएगा कम, तो high minus V A minus में एक्स बाय आर है ना, आई वन क्या होगा वी ए माइनस में एक्स बाय आर वन है ना। आई टू क्या होगा, एक्स माइनस में V B by R two, X minus में V B by R two minus में एक्स माइनस में V C by R three equal to zero. और सबको अगर हम घुमा दें, माइनस वगैरह कॉमन ले लें, तो हमको एकदम कमाल का रिजल्ट दिखेगा। एक्स माइनस में V A by R one plus में एक्स माइनस में V B by R two plus में एक्स माइनस में V C by R three equal to zero. और ये है हमारा के सी एल इक्वेशन। समझ गया बात को? किरचॉफ लॉ समझ में आया यहाँ तक? क्या कहता है, किसी भी जंक्शन पर नेट अल्जेब्रिक सम जीरो होता है। और ये किस पर बेस्ड होता है, अगर पूछेगा ये सर ये बेस्ड किस पर होता है, तो ये बेस्ड होता है कंजर्वेशन ऑफ चार्ज पे, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज पे ये बेस्ड है। बात समझ में आ गया? इतना बात समझ में आया जी? ये किस पे बेस्ड है, किरचॉफ लॉ किस पे बेस्ड है, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज पे, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज पे। ठीक है।
केवीएल थक गए जी, तुम नहीं थकता जी, पढ़ते रहते, कितना कष्ट होता है तुम लोग को जिंदगी में। केवीएल, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ, तुम लोग को पता है कितना बज रहा है, देख लो, दिखा ग्यारह पचपन। समझ में आया कि नहीं आया? कुछ समझ में आ रहा है? हाँ, हम इतना मेहनत करते हैं तो उन्होंने नंबर नहीं लाया। भगवान महाकाल की कसम खाते हैं, झूठ नहीं बोल रहे, पढ़ो ठीक है। अब तुम लोग वीडियो मत बना देना, ये इंसान बहुत मेहनत कर रहा है, लाइक करो। <laughs> चलो ठीक। केवीएल देखो, किरचॉफ वोल्टेज लॉ, ये क्या बोलता है, ये पहले बेस्ड है किस पे, based on conservation of energy, conservation of energy, ठीक है। ये क्या बोलता है इसमें, net potential of any closed loop, any closed loop is always equal to zero. किसी भी क्लोज लूप में नेट पोटेंशियल हमारा जीरो होता है, ठीक है। तो सपोज कर रहे थे मेरे पास एक रेसिस्टेंस है आर वन, ठीक है, ऐसे करके एक रेसिस्टेंस आर टू, यहाँ पर से एक सेल लगा दे रहे हैं और यहाँ से भी एक सेल लगा दे रहे हैं ना। सिंपल सा हम सर्किट बना रहे हैं, ज़्यादा लोडेड नहीं बना है। ई टू यहाँ पर से ई टू कर रहे हैं, ठीक है। अभी सपोज करो कि इसमें करंट जा रहा है आई वन, है ना, इसमें करंट जा रहा है आई टू, इसमें करंट जा रहा है आई थ्री, है ना, आई थ्री है ना, यहाँ पर, यहाँ पर जा रहा है आई थ्री, इसमें करंट जा रहा है आई फोर। ये सब कैसे लिख पा रहे हैं, क्योंकि और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है, जहाँ से करंट आ रहा होगा जा रहा होगा। हम कहेंगे इस लूप में नेट पोटेंशियल हमारा जीरो होना है। तो हम एक काम करते हैं, कहीं से चलना स्टार्ट करते हैं, इस जगह से इस जगह से हम यहाँ से चलना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। बात समझ में आया कि नहीं आया? देखो तो करंट कैसे कैसे चला, यहाँ से चला ऐसे, इस रास्ते से चलते हुए यहाँ पहुँचा, फिर यहाँ से यहाँ पहुँचा, बड़े के डंडे से छोटा डंडा की तरफ पहुँचा, बड़ा डंडा मतलब हाई पोटेंशियल, छोटा डंडा मतलब लो पोटेंशियल, हाई से लो की तरफ गया, फिर लो से हाई की तरफ बढ़ा, देखो यहाँ से आप, फिर ऐसे गया, इस तरह से ओवरकम करे, फिर यहाँ पहुँच गया। बात समझ में आया? तो जहाँ से चला था, मान लेते हैं जीरो से चला था, तो जीरो लिख करके माइनस में करंट देखो हाई से लो की तरफ चलता है, तो हाई से लो। बात नहीं समझ में आ रहा, बात देखो अभी दिख रहा है अच्छे से? देखो करंट हाई से लो की तरफ चल रहा है, तो करंट यहाँ से चला ऐसे ऐसे करते हुए, है ना, यहाँ से चला, यहाँ हाई से चला लो की तरफ, और फिर आगे बढ़ा, हाई से लो गया, बड़का डंडा मतलब हाई, छोटा डंडा लो, फिर यहाँ से लो से हाई बढ़ गया, फिर ऐसे चला। करंट हर समय हाई से लो की तरफ चलता है, इतना याद रहेगा। तो अगर हम हाई से लो की तरफ गए तो वोल्टेज घटा कि बढ़ा? घट गया ना, तो वहां पर लिखेंगे माइनस में आई आर, क्या लिखेंगे? माइनस आई आर. तो basically I one R one हो जाएगा इसका यहाँ का पोटेंशियल ड्रॉप। यहाँ पर देखो फिर से हाई से लो की तरफ गए, वोल्टेज घट गया, इसका वोल्टेज कितना लिखा हुआ माइनस में ई वन, तो माइनस में ई वन लिख लेंगे। फिर यहाँ लो से हाई की तरफ बढ़े ना, लो से हाई बढ़े हैं तो वोल्टेज बढ़ गया, लो से हाई बढ़े मेरा वोल्टेज बढ़ गया ना, तो प्लस में ई टू लिख देंगे। बात समझ में आया? जो कॉम्बिनेशन है यहाँ देखो इस वाले में, इस वाले का रेसिस्टेंस के बारे में बात करते हैं। इसमें क्या सीन है देखो ध्यान से, करंट चल रहा है इधर से इधर और हम जा रहे हैं लो से हाई। बात समझ आया कि नहीं आया? हम कैसे जा रहे हैं देखो, नहीं समझ आ रहा बात। ये देखो ये करंट इधर से इधर आ रहा है ना, तो यहाँ पर हाई होगा यहाँ लो होगा, क्योंकि करंट ऊपर से नीचे आ रहा है, तो इधर हाई होगा इधर लो होगा, और हम चले हैं लो से हाई। फिर समझो हम घूमते हुए ऐसे आए थे और करंट चलता है हाई से लो की तरफ चलता है, तो लो से हाई ना हम बढ़े, मेरा वोल्टेज बढ़ गया, प्लस में आई टू are to, plus में I two R two equal to zero, जहाँ थे वहीं पहुंच गए। बात समझ में आया? इस तरह से हम केवीएल इक्वेशन लगा सकते हैं। समझ में आ गया बात? अभी हमारे पास मीटर ब्रिज बहुत सिंपल सा डिवाइस होता है, ये लैब का एपरेटस है। इसमें देखो यहाँ पर से क्या क्या चीज़ है, हम थोड़ा बना देते हैं। देखो यहाँ पर ये एक कॉपर का, ये क्या है, कॉपर का पूरा का पूरा फ्रेम होता है, और यहाँ पर एक रेसिस्टेंस लगा रहता है। एक यहाँ पर से हम अननोन रेसिस्टेंस यहाँ पर से फाइंड कर सकते हैं, ये अननोन है, ये हमारा रेसिस्टेंस बॉक्स से हम इसको गैदर कर सकते हैं। नीचे में एक कंप्लीट एक स्केल लगा हुआ है और एक रेसिस्टिव वायर है, यहाँ से तक ये एक रेसिस्टिव वायर है, ठीक है। और यहाँ पर एक गैल्वानोमीटर दिया हुआ है। गैल्वानोमीटर क्या करेगा, चेक करेगा करंट जा रहा है कि नहीं जा रहा है। और इसको हम लोग जॉकी बोलते हैं, जे को क्या बोलते हैं, जॉकी। और एक सेल लगा हुआ है। अब इस बात यहाँ तक समझ में आया, ये पूरा का पूरा बेस्ड होता है बैलेंस्ड व्हीट स्टोन ब्रिज, सुने होंगे, बैलेंस्ड व्हीट स्टोन ब्रिज पर ये बेस्ड होता है। और ये क्या होता है कि अगर ये गैल्वानोमीटर जॉकी जो है ये करंट नहीं शो करे, अगर हम ये कह दें कि गैल्वानोमीटर जो है ये करंट शो नहीं करे, इसमें से जो आईजी जा रहा है ये जीरो हो जाए, तब क्या होगा कि इस हिस्से का जो रेसिस्टेंस है, देखो यहाँ इस हिस्से में रेसिस्टेंस कितना है आर, इस हिस्से में रेसिस्टेंस कितना है एक्स, और नीचे में जो रेसिस्टेंस है वो लेंथ में ऐसे ऐसे करके जॉकी से कनेक्टेड है। तो इस लेंथ का भी तो रेसिस्टेंस होगा जो कि बेसिकली एल लेंथ है, इधर का हंड्रेड माइनस में एल हो जाएगा, है ना। तो हमको पता है कि resistance directly proportional to length होता है, resistance directly proportional to length होता है, तो जितना बड़ा लेंथ उतना ही बड़ा रेसिस्टेंस, ठीक है। तो इस हिस्से के लिए तब हमको यहाँ पर एक कंडीशन मिलता है कि आर बाय इस लेंथ का रेसिस्टेंस, इस लेंथ का रेसिस्टेंस कितना बोल देते हैं, एक्स इंटू एल कर दें, क्योंकि resistance directly proportional to length है, तो रेसिस्टेंस क्या हो जाएगा, एक्स एल कर देते हैं प्रोपोर्शनलिटी हटाने के लिए। तो इसका रेसिस्टेंस कितना हो जाएगा, एक्स इंटू हंड्रेड माइनस में एल हो जाएगा ना, ऐसा कुछ। तो R by X equal to X L by X times of hundred minus में एल कर दिए, तो रेसिस्टेंस बाय एक्स किसके बराबर हो गया, एल बाय हंड्रेड माइनस में एल, ठीक है। अगर हमको ये बैलेंसिंग पॉइंट पता चल जाए कि कहाँ पर नल पॉइंट, जैसे कि इस फिगर में देखो ध्यान से, इस फिगर में जो इसने बनाया है, इस फिगर में ध्यान से देखने के बाद हमको दिख रहा है कि 59, देखो है ना, दिख रहा है क्या, 59 पर जाकर के इसने जॉकी से कनेक्ट किया है ना, यहाँ पर दिख रहा है इसको नल पॉइंट। अगर 59 पर नल पॉइंट है तो सोच सकते हो ना, अगर हमको रेसिस्टेंस पता है, एक्स पता है, इधर का 59 पता है, इधर कितना हो जाएगा, 59 इधर पता है तो 41 हो जाएगा ना, तो 59 बाय 41 और आर अगर हमको पता है तो एक्स पता चल जाएगा। बात समझ में आया? ये हो गया मीटर ब्रिज, इसमें एक मीटर का फ्रेम होता है, यही इसका खास चीज़ है। अब अगला है हमारे पास पोटेशियोमीटर, ठीक है, लास्ट चीज़ है, ध्यान से समझना। पोटेशियोमीटर क्या है, ये एक रेसिस्टिव वायर होता है और क्या होता है, ठीक है। यहाँ पर एक वोल्टेज लगा दिए हैं, एक आर नॉट लगा दिए हैं, एक रियोस्टेट लगा दिए हैं, बैठा दिमाग में, और इसको एक रेसिस्टिव वायर से कनेक्ट कर दिए हैं। एक बहुत अच्छा खासा लंबा ऐसा रेसिस्टिव वायर होता है, इसका रेसिस्टेंस आर नॉट और लेंथ है एल नॉट, बैठा दिमाग में। इस चक्कर में यहाँ से करंट फ्लो कर सकता है, हम उसको कह देंगे आई नॉट। यहाँ पर दो तीन बात देख लो ध्यान से, ई नॉट क्या है, ई नॉट क्या है, वोल्टेज या पोटेंशियल ऑफ पोटेशियोमीटर सर्किट। ये जो तार है, इस तार को कहते हैं पोटेशियोमीटर वायर, ठीक है। ये क्या है, पोटेशियोमीटर वायर बोलते हैं इसको, ठीक है। ये हो गया। तो अगर हम ई नॉट कह दें तो ई नॉट क्या है, पोटेशियोमीटर वोल्टेज, ठीक है, पोटेशियोमीटर वोल्टेज, ठीक है। आर नॉट पता ही है, इंटरनल रेसिस्टेंस वगैरह होगा, ठीक है, हम उस पर ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे। यहाँ पर से रियोस्टेट लगा हुआ है, हम सीधा सीधे करंट लिख देंगे। करंट क्या होगा, voltage by total resistance. Sir resistance कहाँ है, तार में रेसिस्टेंस है जो कि हम आर नॉट लिखे हैं, यहाँ पर इंटरनल रेसिस्टेंस दिख रहा है और प्लस में एक रियोस्टेट दिख रहा है। अब देखो हम लैब में बैठे हुए हैं, कहाँ बैठे हुए हैं, लैब में। लैब में हमको एक इस तरह का पूरा सेटअप मिला हुआ है कि एक पोटेंशियोमीटर वायर वगैरह है आपको हमारे पास, समझ रहे हो आपको। तो अगर हमको तार पता है, तार का लेंथ पता कर लेंगे मीटर से बैठ करके, मीटर फीता होता स्टॉप करके या जैसे भी नाप लें, ठीक है। अगर हम सेटअप की बात करें तो आखिर ये कैसा दिखता है, तो लैब में बेसिकली बहुत सारे पतले पतले तार होते हैं इस तरह से करके, ठीक है, जो कि कनेक्टेड होते हैं सबके सब एंड टू एंड, यहाँ से इधर ये ऐसे, इसका वाला ऐसे, ये सब ऐसे कनेक्टेड होते हैं। इमेजिन करके देखो कि सबका सब तार एक एक मीटर का है, तो हमारे पास इस फिगर में कम से कम कितने मीटर का तार हो गया, इस फिगर में एक दो तीन चार पाँच छः सात, कितना हो गया, छः सात सिक्स, सिक्स वायर है, सिक्स मीटर का तार है, है ना। ये हमारा हो गया ए, ये वाला पॉइंट हो गया ए और ये वाला पॉइंट हो गया बी। आगे बात समझ में, तो वही ए और बी दिख रहा होगा वहाँ पर। तार पता है, तार का मटेरियल पता है, किस मटेरियल से बना हुआ है, उससे हमको रेसिस्टिविटी पता चल जाएगा, उसके रेसिस्टिविटी लेंथ और क्रॉस सेक्शन एरिया से हम उसका रेसिस्टेंस पता कर लेंगे। सेल पता है क्योंकि हमको एवरेडी का सेल मिला हुआ है सर, हमको सब पता है इसमें से, यानी करंट हमको ये पता है। हम सीधा सीधा यही कहना चाह रहे थे, हमको ये सब पूरा का पूरा चीज़ पता है। अगर ये पता है तो हम वी ए बी निकाल सकते हैं, ए और बी के बीच का potential difference I into R हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया वी ए बी। अब यहाँ से एक वर्ड आता है एक्स, जिसको बोलते हैं पोटेंशियल ग्रेडियंट। पोटेंशियल ग्रेडियंट तो ये होता है हमारा वी ए बी बाय उसका लेंथ एल नॉट, ठीक है। तो यानी कि potential drop per unit length को हम बोलते हैं पोटेंशियल ग्रेडियंट। क्या बोलते हैं इसको? Potential drop per unit length. यानी कि सपोज करो कि ए पर वोल्टेज बहुत ज़्यादा है, बी पर वोल्टेज कम है। सपोज करो कि यहाँ से तक वोल्टेज का ड्रॉप हुआ है 100 वोल्ट का या 20 वोल्ट का, और यहाँ से तक का लेंथ है 8 मीटर का। तो हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर से यहाँ तक 20 वोल्ट घटने में 8 मीटर का लेंथ लगा है, तो पर यूनिट लेंथ में कितना का ड्रॉप हुआ है वो एक्स हो जाएगा। अब आया समझे, ये हमको जरूरी चीज़ था। ये हो गया पूरा का पूरा पोटेंशियोमीटर। अब इसका यूज कैसे करेंगे वो समझना, ठीक है। तीन एप्लीकेशन है, हम उस पर बात करते हैं। पहला एप्लीकेशन है पोटेंशियोमीटर, पहले हमको बनाने दो, ठीक है, फिर हम डिस्कस करते हैं। सपोज करो कि यही हमारा पोटेंशियोमीटर वायर है, ठीक है, और ये था हमारा सेल वगैरह, सर्किटिंग वगैरह, इसका कोई जरूरत नहीं है हमारे लिए, ठीक है। ये हो गया हमारा पोटेंशियोमीटर वायर, इसको हमने ए कह दिया, इसको हमने बी कह दिया, ठीक है। हम क्या कर रहे हैं, एक एक्सटर्नल सर्किट ले रहे हैं, हम एक एक्सटर्नल सर्किट ले रहे हैं। यहाँ पर एक्सटर्नल सर्किट का रेजिस्टेंस आर है और एक सेल वगैरह लगा के रखें, की लगा के रखें, और यहाँ पर ये हो गया पी, ये हो गया क्यू। ये क्या है बोलो तो पोटेंशियोमीटर।
और ये क्या है हमारा एक्सटर्नल सर्किट। इतना बात दिमाग में बैठा कि नहीं बैठा? हमको निकालना है अभी इस एक्सटर्नल सर्किट के जो ये रेसिस्टेंस है यहाँ पर दिया हुआ, एक यहाँ पर ईएमएफ दिया है वगैरह वगैरह, और इसके कुछ इंटरनल रेसिस्टेंस वगैरह भी होंगे, हम उसको भी काउंट कर ही लेते हैं। हमको P और Q के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस नापना है। पहला काम क्या करना है इसका, ए नंबर में find potential difference of circuit, पहला एप्लीकेशन है। अब ध्यान समझना कैसे सर्किट का पोटेंशियल डिफरेंस नापेंगे। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, ए को पहले हम पी से कनेक्ट कर देंगे और क्यू को गैल्वेनोमीटर कनेक्ट करके कहीं पर ले जा करके देखेंगे कहाँ पर नल पॉइंट आ रहा है। जहाँ पर नल पॉइंट आएगा गैल्वेनोमीटर बोलेगा करंट ही नहीं जा रहा है। समझ में आया बात? तो हम लेंथ मेजर कर लेंगे, तो वो कौन सा पॉइंट होगा, हम मान लेते हैं इसको बी डैश। क्या मान लेंगे उसको, बी डैश। अब हमको एक बात बताओ कि क्या यहाँ से यहाँ तक कंडक्टिंग वायर से कनेक्टेड है? तो हम ये कह देंगे कंडक्टिंग वायर में हर जगह वोल्टेज सेम होता है, तो हम क्या कर देंगे V A sir V P के बराबर है। और सिमिलरली हम कह रहे हैं कि बी डैश और क्यू में कोई करंट जाइए नहीं रहा ना, इधर से इधर जा रहा है, तो मतलब क्यू और बी डैश सेम है क्या? क्यू बी से क्यू में ना करंट जा रहा है ना उधर से इधर करंट आ रहा है, तो यानी दोनों का वोल्टेज सेम है तभी ना करंट ना इधर से उधर ना उधर से इधर आ रहा है। यानी क्या कर देंगे कि वी बी डैश जो है बेसिकली वी बी के बराबर है। बात समझा? तो V P minus V Q किसके बराबर होगा, V A minus V B dash है ना, V P minus V Q हमको ये निकालना था ना। अब V A minus V B dash क्या होगा, एक्सएल होगा क्या? हमको छोटे छोटे लेंथ का वोल्टेज पता है, तो एल लेंथ का वोल्टेज कितना हो जाएगा, X into L, that is equal to X into L. और बताओ एक्स पता था ना, अरे जब हमको वोल्टेज पता है ए बी का, लेंथ पता है, तो ये भी तो हमको पता है ना, ये सब चीज हमको पता है, हम लैब में बैठे हुए हैं, ठीक है। तो हमको पता चल गया एक्सटर्नल सोर्स का वोल्टेज कितना है। आया बात समझ में? सेकेंड कहानी है, सेकेंड समझना बी वाले में, ठीक है। To compare EMFs of two cells, ठीक है। तो क्या हम फिर से प्रूव करें, कर दें, समझ रहे हो बात को। सपोज करो कि एक सेल है, इसका इंटर आर वन है और ये ई वन है और ये ई टू है, आर टू है। स्विच लगा देते हैं, करंट होता है ऐसे। तो मान लो कि इस वाले कंडीशन में एल वन पर हमको मिल रहा है, इसी सर्किट में हम दिखा रहे हैं और इसमें हम एल टू दिखा रहे हैं, एल टू पर नल पॉइंट मिल रहा है, ठीक है। ई वन बराबर क्या बोलोगे, एक्स एल वन, ई टू का वैल्यू एक्स एल टू बोलोगे, बात समझा। ई वन का वैल्यू क्या हो जाएगा, ई वन का वैल्यू एक्स एल वन और ई टू का value X L two. Equation number one हो गया, इक्वेशन नंबर टू हो गया। तो E one by E two किसके बराबर हो गया, L one by L two के। बात समझ में आया? तो हमको आ जाएगा यहाँ से कंपेरिजन करने के लिए दो सेल के बीच का ईएमएफ। अगला है फाइंड द इंटरनल रेसिस्टेंस। उसके लिए हम क्या करेंगे, ये हमारा ए, ये है हमारा बी, वोल्टेज ई नॉट, और हमको नापना है इसका इंटरनल रेसिस्टेंस, इस सेल का इंटरनल रेसिस्टेंस आर मेजर करना है, ठीक है। और एक की लगा दे रहा है, ठीक है, यहाँ तक इसको हम पी कर दे रहे हैं, इसको क्यू कर दे रहे हैं। ध्यान से समझना ये वाला पूरा कहानी, ठीक है। हमने अगर ए को पी से कनेक्ट कर दिया, क्यू को गैल्वेनोमीटर कनेक्ट कर दिया, तो हमको नल पॉइंट किसी एल वन लेंथ पर मिला है, ठीक है। हम ये जब के की वन को क्लोज किए हैं, when key K one is closed, then क्या हम ये बात कह सकते हैं कि जो ई है वो हमारा एक्स एल वन के बराबर है, इक्वेशन नंबर वन। यहाँ से यहाँ तक का पोटेंशियल डिफरेंस ई हो गया और वो हमारा एक्स एल वन के बराबर हो गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एक दूसरा रेसिस्टेंस लगाएँगे जिसको हम कहेंगे लोड रेसिस्टेंस, है ना, आर, और इसको हमने एक कनेक्ट कर दिया की टू से, और इस बार दोनों को कनेक्ट कर दिया के वन और की टू। इस बार हम क्या बोलेंगे, व्हेन की K one and K two both connected, ठीक है, ऐसा कर दिया। Then null point occur at L two पर, एल टू पर हमको नल पॉइंट मिलता है। तो इस पूरे कहानी से हम क्या लिखेंगे इस बार, इस हिस्से से क्या लिखेंगे कि सर यहाँ से यहाँ तक का हमको वोल्टेज और यहाँ से यहाँ तक का वोल्टेज और किसी अगर एल टू पर हमको नल पॉइंट मिल रहा है इस बार, ठीक है, तो हम क्या लिखेंगे, इसका वोल्टेज, इसका वोल्टेज, इसका वोल्टेज पैरेलल में सब जगह बराबर, पैरेलल में वोल्टेज बराबर हो जाएगा। और इसमें करंट फ्लो कर रहा होगा, मान लेते हैं आई, तो इसका वोल्टेज कितना हो जाएगा, आई आर ना, तो आई आर इक्वल टू इसका कितना वोल्टेज होगा, ई माइनस में आई आर, ई माइनस में आई आर हो जाएगा, इज इक्वल टू यहाँ पर हो जाएगा X L two, equation number two. इस दोनों को अगर हम सॉल्व करेंगे तो हमको आर का वैल्यू मिलेगा, आर का वैल्यू मिलेगा capital R L one by L two minus one. बात समझ में आया कि नहीं आया? इस तरह से करके हमको इंटरनल रेसिस्टेंस मिल जाता है। और हो गया चैप्टर नंबर खत्म, ठीक है। ओह, पूरा का पूरा करंट खत्म हो गया। समझ में आ रहा है कैसे चल रहा है, नहीं चल रहा है, ठीक है। सारे फॉर्मूले जैसे मुझे याद है वैसे तुम लोग को भी याद होना चाहिए, ठीक है। कोई सवाल नहीं होना चाहिए इसमें से, ठीक है। तो शेयर करो, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, और इसका अगला यानी कि इसका अरिहंत का नेक्स्ट चैप्टर का सॉल्यूशन कंप्लीट आ जाएगा नेक्स्ट डे। मिलते हैं, bye bye, good night. Good night तुम लोग को क्या पता, तुम लोग को गुड मॉर्निंग होगा, <laughs> मेरे लिए गुड नाइट।